Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, समतल में गति, Motion in a Plane. आज का हमारा क्लास समतल में गति पर होगा, जो कि टू डायमेंशन मोशन है। अभी तक हमने वन डायमेंशन मोशन पढ़ा। वन डायमेंशन मोशन में हमने क्या देखा कि पिंड एक विमा में, मतलब सरल रेखीय गति किस तरह से करता है। आज हम पढ़ेंगे कि कोई भी बॉडी टू डायमेंशन मोशन कैसे करता है। देखो, समतल में गति को आज हम पढ़ेंगे, इसका बेसिक इंट्रोडक्शन। आज हमारा इंट्रोडक्शन का पार्ट है और इसके बाद इसका हम प्रोजेक्टाइल मोशन का पार्ट पढ़ेंगे, प्रक्षेप गति का। तो दो पार्ट में हम इसको पढ़ेंगे। वैसे सर्कुलर मोशन भी हमको समतल में गति में पढ़ना होता है, लेकिन हम उसको कंप्लीट एक सेपरेट चैप्टर की तरह पढ़ते हैं। सर्कुलर मोशन को बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्टार्ट करें फिर चैप्टर हम अपना, motion in a plane. Motion in a plane two dimension motion होता है। वास्तव में समतल में गति क्या है? टू डायमेंशन मोशन है, द्विमीय गति है। मतलब आप लोगों को जब मैंने मोशन पढ़ाया तो मोशन के पहले क्लास में ये बात मैंने एक्सप्लेन किया था कि एक्चुअल में मोशन थ्री टाइप से होता है, one dimension, two dimension and three dimension. One dimension motion हम उसको कहते हैं जिसमें पिंड किसी एक अक्ष के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन करता है। मतलब एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष, तीनों अक्षों में से किसी एक अक्ष के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन करता है, तब हम उसे वन डायमेंशन मोशन कहते हैं। और जब कोई पिंड किसी दो अक्ष के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन करता है तो उसको हम टू डायमेंशन मोशन कहते हैं, और तीनों अक्ष के सापेक्ष करता है तो थ्री डायमेंशन। मैंने आपको समझाया था, ये प्रीवियस कॉन्सेप्ट में आपको क्लियर किया था। तो समतल में गति जो है वह टू डायमेंशन मोशन है। मतलब यहाँ पर हमको ये समझना है कि कोई भी पिंड अपने पोजीशन को किन्हीं दो अक्षों के सापेक्ष कैसे बदल रहा है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसका रिप्रेजेंटेशन पढ़ेंगे, मतलब टू डायमेंशन रिप्रेजेंटेशन या द्विविमी निरूपण, कि किस प्रकार से हम डिस्प्लेसमेंट को, किस प्रकार से हम वेलोसिटी को, किस प्रकार से एक्सेलरेशन को हम टू डायमेंशन में प्रदर्शित करते हैं, ये हमको सबसे पहले समझना है, ठीक है। तो पहले हम देखें, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है और इसको सबसे पहले आपको समझना जरूरी है। यह है द्विविमी द्विविमी निरूपण, टू डायमेंशन रिप्रेजेंटेशन। हम टू डायमेंशन में कैसे उसको रिप्रेजेंट करते हैं ये हमको आपको सबसे पहले समझाना है। जिसमें पहले हम देखें कि विस्थापन को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो अपने पास डिस्प्लेसमेंट है, इसको हम टू डायमेंशन में किस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं वेक्टर फॉर्म में, ये हमको समझना है। तो यहाँ पर देखो, यदि इसको मैं जीरो टाइम पर इसको रिप्रेजेंट करूं तो vector R naught, R naught का मतलब होता है शून्य समय में स्थिति, शून्य समय में पोजीशन, मतलब उसका प्रारंभिक स्थिति। देखो आज के क्लास में जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वह कंप्लीट इसका निरूपण है। निरूपण है कहने का मतलब कि हमको यह समझना है कि भाई जब हम वन डायमेंशन को टू डायमेंशन में लिखते हैं तो किस तरह से लिखते हैं, इस बात को मैं आपको सबसे पहले समझा रहा हूं। बहुत बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स इन चीज़ों को ध्यान से नहीं पढ़ते या काम का नहीं समझ लेते हैं, लेकिन बहुत से चीज़ ऐसे होते हैं जो सीधे एग्जाम में नहीं पूछे जाते, तो उनको क्यों पढ़ा जाता है? उनको पढ़ने के पीछे पर्पज़ ये होता है कि जब आगे हम काम के चीज़ को पढ़ेंगे, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ को पढ़ेंगे, तो इसके बिना उसको समझा नहीं जा सकता, इसलिए उनको पढ़ना पड़ता है। सपोर्टिंग टॉपिक है, जैसे कंप्यूटर में सपोर्टिंग सॉफ्टवेयर होता है ना, उसी तरह से ये सपोर्टिंग टॉपिक है कि जब तक, ये मैं आपको इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि कई बार ऐसा लगता है सर इसमें से तो क्वेश्चन आता नहीं, इसमें से तो कभी क्वेश्चन पूछा नहीं गया है। तो सभी के सभी टॉपिक क्वेश्चन पूछने के लिए नहीं होते, बहुत से टॉपिक ऐसे होते हैं जो आगे के इंपॉर्टेंट टॉपिक को समझने के लिए जरूरी होते हैं। जैसे जब हम बिल्डिंग बनाते हैं तो नींव बनाना जरूरी है ना, अब नींव तो ज़मीन के अंदर रहता है। अब आप बोलोगे कि सर नींव तो दिखाई देता नहीं है, वो तो ज़मीन के अंदर रहता है, उसको बनाने का क्या ज़रूरत है? तो आप समझ सकते हैं आप बिल्डिंग बना ही नहीं सकते। उसी तरह से बहुत से टॉपिक ऐसे होते हैं जो फाउंडेशन है, नींव है, और उनको आप न समझो तो फिर आगे समझ में नहीं आएगा। इसलिए आज के क्लास को ध्यान से समझना, ये कैलकुलेशन मत करना कि परीक्षा में क्या आएगा, परीक्षा में आएगा वो आपको समझ में आएगा आगे। तो are not इसको हम लिखें और इसको टू डायमेंशन में लिखें तो इस प्रकार से लिखते हैं उसको, एक्स not I cap. ये सब वेक्टर पढ़ाते समय मैं आपको बता चुका हूं, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को आप रिवाइज करो। X naught i cap plus y naught j cap, इस प्रकार से लिखा जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, एक्स अक्ष में पिंड की स्थिति है और why not Y अक्ष में पिंड की स्थिति है। कब? जीरो समय पर। माने विस्थापन के सामने जो ब्रैकेट में लिखा जाता है वह उसके टाइम को रिप्रेजेंट करता है, वह उसके समय को रिप्रेजेंट करता है कि वह किस समय पर बताया गया है। क्लियर? अब मान लो इसके स्थिति को, ये पोजीशन है ना, आपको मालूम है कि ये पोजीशन है, स्थिति है, हम पोजीशन वेक्टर को आर से रिप्रेजेंट करते हैं, आपको मालूम है इस प्रकार से। अब इसी को मैं टी टाइम पर लिखूं तो आर टी, आर टी इक्वल टू मतलब टी टाइम पर उसकी स्थिति, तो टी टाइम पर उसकी स्थिति को क्या लिखूंगा, X T I cap plus Y T J cap, ये लिखूंगा मैं, X T I cap plus Y T J cap ये लिखूंगा। देयरफॉर अब यदि मेरे को यहां पर विस्थापन लिखना होगा तो विस्थापन कितना हो जाएगा, टी समय पर स्थिति ऋण प्रारंभिक स्थिति, टी समय पर स्थिति ऋण प्रारंभिक स्थिति, ठीक है। तो टी समय पर उसका पोजीशन क्या है, ये आर टी है, तो ये हो जाएगा R T minus R naught, R T minus R naught. तो यहाँ पर एक्स के साथ में एक्स माइनस होगा और वाई के साथ में वाई माइनस होगा, तो एक्स के साथ में एक्स को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा X T minus X naught और ब्रैकेट के बाहर में हम क्या लिखेंगे, आई कैप, ब्रैकेट के बाहर में आई कैप लिखेंगे क्योंकि इसमें से ये माइनस हो गया, और प्लस उसी तरह से हम क्या लिखेंगे इसको, Y T minus Y naught और इंटू जे कैप। ये इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब वही हुआ कि पिंड का जो टू डायमेंशन डिस्प्लेसमेंट है, द्विविमी विस्थापन है, वो क्या है, वह एक्स अक्ष के विस्थापन, ये हुआ एक्स अक्ष में डिस्प्लेसमेंट और ये हुआ वाई अक्ष में डिस्प्लेसमेंट, ये दोनों के योगफल के बराबर होगा। ये एक्स एक्सिस का विस्थापन है, ये वाई एक्सिस का विस्थापन है और ये उसका कुल विस्थापन है। इस प्रकार से हम विस्थापन को टू डायमेंशन में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। आप ये नोट डाउन करो या स्क्रीनशॉट लो। इसके बाद फिर हम इसके बाद फिर हम इसके वेग को भी लिखेंगे, फिर त्वरण को भी लिखेंगे और उसके बाद फिर एक एक करके इसके समीकरण को स्थापित करेंगे। ओके, इसको समझ में नहीं आने का मतलब यह हो सकता है कि आप लोगों ने सदिश का हमारा चैप्टर नहीं पढ़ा है। मेरी बात ध्यान से सुनो, जिसको भी आई कैप जे के समझ में नहीं आ रहा है उनको करना क्या है, प्लेलिस्ट में जाना, मूलभूत गणितीय अवधारणा सर्च करना, उसमें आपको सदिश मिलेगा और उस सदिश को आप तरीके से पढ़ लो। यदि आप सदिश और कैलकुलस नहीं पढ़े ढंग से तो बहुत प्रॉब्लम आने वाला है, इलेवेंथ क्लास में भी और ट्वेल्थ क्लास में भी, पूरे physics में प्रॉब्लम आने वाला है। भाई मैं आप लोगों को बार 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 बोल रहा हूँ, मूलभूत गणितीय अवधारणा को आप अच्छे से कर लो। अभी हमने रिसेंटली पूरे पांचों mathematics को एक ही वीडियो पर प्रोवाइड कराया है, एक ही वीडियो पर प्रोवाइड कराया पांचों को, तो आप उसको ध्यान से कर लो। और पार्ट पार्ट में पढ़ना है तो बीजगणित का अलग, त्रिकोणमिति का अलग, सदिश का अलग, कैलकुलस का अलग, सब का अलग अलग गणितीय अवधारणा हमने आपको समझाया है, वो जरूर कर लो, नहीं तो दो साल physics में आप परेशान होते रहोगे।
तो ये तो आप कर लो, ये सबके लिए कंपलसरी है। और कर ही लो नहीं, बीच बीच में इनका रिवीजन भी करते रहना, बीच बीच में इनका रिवीजन भी करते रहना, ओके, तभी बनेगा वो। ये होगा इसका विस्थापन, क्लियर? नहीं, यहां पर प्लस ही होगा, माइनस नहीं होगा ना, प्लस ही होगा। चलिए अब हम देखते हैं इसका वेग के लिए। यदि हम इसके वेग के लिए देखें, इसके वेलोसिटी के लिए देखें, तो वेलोसिटी के लिए किस तरह से लिखेंगे? देखो बिल्कुल ऐसे उसको भी लिखेंगे। अब एक को समझ में आने के बाद कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमने लिखा we not, अभी जो मैं समझाऊंगा वो इसी के बेस पर रहेगा, इसलिए इसको आप ध्यान से समझ लो। यदि हम we not, we not मतलब शून्य समय पर वेग, जिसको हम कहते हैं प्रारंभिक वेग, जीरो टाइम पर जो वेलोसिटी होता है उसको प्रारंभिक। बताऊं आपकी physics को कठिन लगने का सबसे बड़ा कारण क्या है पता है? आधा तो ये संकेत ही समझ में नहीं आता कि कौन क्या प्रदर्शित कर रहा है। मैं सही बता रहा हूं, मुझे बहुत लॉन्ग एक्सपीरियंस है। मैक्सिमम स्टूडेंट को संकेत ही क्लियर नहीं है कि भैया क्या है, कैसे समझ में आएगा। अब कहीं पर लिखा है वी और ब्रैकेट के अंदर में ना we not, अब we not क्या है? तो भैया वो प्रारंभिक वेग है। अब कल के लिए मैं न्यूमेरिकल बनाऊंगा और वहां पर प्रारंभिक वेग का वैल्यू को पुट करूंगा तो फिर समझ ही नहीं आएगा। तो we not का मतलब होता है वेलोसिटी एट टाइम जीरो, शून्य समय पर वेग, और शून्य समय पर किसी का वेग प्रारंभिक वेग कहलाएगा, और टी समय पर उसका जो वेग होगा वह उसका अंतिम वेग कहलाएगा। तो ये उसको प्रदर्शित करने का तरीका है। तो जब इसको हम टू डायमेंशन में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? V नीचे में छोटा सा x, we x मतलब क्या हुआ? X अक्ष में वेग। We x का मतलब हुआ उस बॉडी का x direction में वेलोसिटी, क्योंकि बॉडी टू डायमेंशन मोशन कर रहा है तो x अक्ष में अलग वेग होगा और y अक्ष में अलग वेग होगा। तो x अक्ष के वेग को we x कहेंगे और y अक्ष के वेग को हम क्या कहेंगे? वी वाई कहेंगे। तो we x और ब्रैकेट में नाट क्योंकि प्रारंभिक है, और चूंकि x अक्ष का यूनिट वेक्टर, x अक्ष का एकक सदिश आई कैप होता है, तो इसमें इसके आई कैप का मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये हो गया आई कैप और प्लस उसी प्रकार से लिखेंगे V Y naught J cap, ये लिखेंगे। अब हम लिखें इसको टी के लिए, तो वी टी, अब ये हो गया अंतिम वेग, ये प्रारंभिक वेग है, ये अंतिम वेग हो गया। तब हम क्या लिखेंगे? ये लिखेंगे V Y naught I cap plus V Y, A sorry T होगा। अब ये टी पर है तो वी वाई टी, यहां पर भी टी ही लिखा था ना मैं, ठीक, धोखे से नाट तो नहीं लिख लिया, plus V Y, अरे V X, V x T I cap plus V Y T J cap, ये होगा। देयरफॉर अब यहाँ पर हम वेग में अंतर निकालें तो क्या लिखेंगे, V T minus V naught, V T minus V naught equal to, इसमें से ये माइनस होगा माने V x T I cap, I cap को बाहर करेंगे, minus V x naught I cap plus ये हो जाएगा V Y T minus V Y naught J cap, ऐसा लिखा जाएगा। तो इसका रिप्रेजेंटेशन आपको याद रहना चाहिए। यदि इसका रिप्रेजेंटेशन याद नहीं रहेगा तो, तो इस तरह से अपन वेग को प्रदर्शित करेंगे। चलो अब तीसरा हम देखते हैं त्वरण को। त्वरण को हम कैसे प्रदर्शित करेंगे, त्वरण को हम किस प्रकार से प्रदर्शित करेंगे, तो उसको प्रदर्शित करने का तरीका क्या है, देखो A naught equal A x naught I cap plus A Y naught J cap, अब आप समझ गए हो, और A T equal to A x T I cap plus A Y T J cap, और इसमें यदि हम डिफरेंस निकालना चाहें तो A T minus A naught equal to हो जाएगा A x T minus A x naught I cap plus A Y T minus A Y naught J cap, इस तरह से हम इसको लिखेंगे। चलिए इतना आप लिख लीजिए और इसके बाद फिर हम इसके समीकरण को लिखते हैं। ओके, चलिए अब हम एक एक करके इसके रिलेशन को हम निकालेंगे कि हम वेग के संबंध को, त्वरण के संबंध को, विस्थापन के संबंध को किस तरह से निकालेंगे, ये हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले हम, ये तो हमने रिप्रेजेंटेशन पढ़ा, अभी हमने रिप्रेजेंटेशन पढ़ा, अब सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं क्या, सबसे पहले मैं वेग पढ़ाता हूं आपको, वेग कि किस प्रकार से टू डायमेंशन में हम वेग को निकालेंगे। ठीक है, वेलोसिटी इन टू डायमेंशन, वेग in two dimension, two dimension में वेलोसिटी को हम कैसे लिखेंगे ये हमको अब यहाँ पर पढ़ना है। ठीक है, तो क्या करेंगे, उसको वेग का फार्मूला लिखेंगे, पूरा टेक्निकल है, ध्यान से समझना। तो वेलोसिटी v equal यदि हम वेलोसिटी निकालना चाहें, v equal to क्या होगा, विस्थापन बटे समय। तो विस्थापन क्या होगा, R T minus R naught upon T, ये होगा। वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय, तो विस्थापन बटे समय होगा। देखो अभी मैंने निकाला है ये, इसीलिए मैं आपको पहले ये समझाया, R T minus R naught, ये विस्थापन मैंने आपको बताया, ये विस्थापन बताया, और विस्थापन बटे समय करेंगे तो वेग निकलेगा। बहुत टेक्निकल है, मैं बार बार आपको बोल रहा हूं कि बहुत से स्टूडेंट इसको छोड़ देते हैं, नहीं पढ़ते। ये सब देखते हैं आई कैप जे कैप ये क्या है, छोड़ दो, चलो, ऐसा नहीं है, सब काम का इंपॉर्टेंट है, आगे फिर आपको प्रॉब्लम होगा। तो ये विस्थापन है और इसको हम कैसे लिखे हैं, देखो ये लिखे हैं, तो इस बात को हम वहां पर लिखेंगे। तो X T minus X naught I cap, अब उसके वैल्यू को हम आगे पुट अप करेंगे। देखो तो कैसे पुट अप करते हैं, देखो that implies, अब ये क्या हो जाएगा v equal, इसको हम पूरे को हम क्या लिखेंगे, X T minus X naught इसका आई कैप प्लस ये लिखेंगे Y T minus Y naught ये जे कैप और अपान टी, ये हमने इसको लिख लिया, क्लियर। और ये जो वेलोसिटी है, ये जो वेलोसिटी है इसको भी हम वेक्टर फॉर्म में लिखें, यहीं पर मैं लिख ही देता हूं इसको, that implies, अब इसको हमको टाइम इसका डिसाइड नहीं है तो सीधा लिखेंगे V X I cap plus V Y J cap, इस रूप में हम इसको लिखेंगे V X I cap plus V Y J cap, क्योंकि वहां पर टाइम मेंशन नहीं है। अब इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो that implies, इसको इधर ट्रांसफर करने पर हम क्या लिख सकते हैं, देखो ये लिखाएगा X T minus X naught और ये हो जाएगा I cap plus Y T minus Y naught J cap equal T इधर ट्रांसफर होके दोनों के साथ अलग अलग मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, V X into T I cap plus V Y into T J cap, ये होगा। अब आपको वेक्टर में मालूम है कि वेक्टर में क्या इक्वेटिंग करेंगे, दोनों पक्षों के आई कैप तथा जे कैप के गुणांकों की हम तुलना कर सकते हैं। तो आई कैप और जे कैप के गुणांकों की जब हम तुलना करेंगे तो क्या लिख सकते हैं, देखो यहां पर मैं लिखता हूं आई कैप तथा जे कैप के गुणांकों की तुलना। यदि हम आई कैप और जे कैप के गुणांकों की तुलना करें तो हमको क्या मिलेगा। अब यहाँ पर थोड़ा गौर करना आप, यहाँ पर आई कैप का जो गुणांक है वो इतना है और राइट साइड में आई कैप का गुणांक इतना है। तो लेफ्ट साइड में आई कैप का गुणांक और राइट साइड के आई कैप का गुणांक दोनों आपस में बराबर होगा। तब हम इसको क्या लिख सकते हैं, देयरफॉर अब हम इसको लिख सकते हैं x t minus x naught, x t minus x naught equal right side से हम लिख सकते हैं we x into T, ये लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ आई कैप का गुणांक ये है और यहाँ पर आई कैप का गुणांक ये है। तो दोनों पक्षों में आई कैप के गुणांक की तुलना करेंगे तो हम ये लिख सकते हैं, और उसी प्रकार से जे कैप के गुणांक की तुलना करेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, y t minus y naught, y t minus y naught, और यहाँ पर जे कैप का गुणांक कितना है, ये है वाई टी इंटू टी, और यहाँ पर जे कैप का गुणांक इतना है, तो ये हो जाएगा V Y T, sorry V Y into T. अब यहाँ पर ये जो दो रिलेशन निकले हैं इसको आप देखो, ये जो ऊपर वाला जो रिलेशन है ये किसके लिए है, ये एक्स एक्सिस के लिए है, और ये नीचे वाला रिलेशन ये वाई एक्सिस के लिए। कैसे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के लिए है, यहां पर देखो एक्स अक्ष का विस्थापन x t minus x naught, x t minus x naught का मतलब हुआ एक्स अक्ष का विस्थापन, और एक्स अक्ष का विस्थापन बराबर हो जाएगा एक्स अक्ष का वेग गुणित समय, क्योंकि विस्थापन बराबर वेग गुणित समय होता है, विस्थापन बराबर वेग गुणित समय, क्योंकि वेग बराबर विस्थापन बटे समय होता है। इस प्रकार से देखो x t minus x naught equal to हम लिख सकते हैं we x into T, ये एक्स एक्सिस के लिए, और ये है वाई एक्सिस के लिए y t minus y naught, मतलब वाई एक्सिस का विस्थापन, वाई अक्ष का जो विस्थापन होगा उस वाई अक्ष के विस्थापन को हम वाई अक्ष का वेग और गुणित समय के रूप में लिख सकते हैं। अब यहां से आपको समझ में आ रहा होगा कि हम वेग को टू डायमेंशन में कैसे रिप्रेजेंट किए। हमने किया क्या है उसको आप ध्यान से समझो। वेग का जो फार्मूला होता है विस्थापन बटे समय, इसको हमने दो पार्ट में ब्रेक किया है, एक एक्स अक्ष के लिए और दूसरा वाई अक्ष के लिए। ये है वेग का अलग अलग सेपरेट इक्वेशन टू डायमेंशन में, for x axis and for y axis. तो बहुत टेक्निकल है, डिफिकल्ट तो नहीं है लेकिन बहुत टेक्निकल है, इसको आपको इसी ढंग से समझना पड़ेगा। बहुत आसान तरीके से मैंने बताया है, बुक्स वगैरह में रीडिंग करोगे तो उसमें तो और ज़्यादा इतना लेंदी एक्सप्लेनेशन है कि स्टूडेंट उसको देख के ही परेशान हो जाते हैं कि अरे बाप रे इसमें लिखा क्या है। चलो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो और लिखो। हो गया। चलिए अब जैसे हमने वेग निकाला है उसी प्रकार से हम निकालते हैं क्या, दूसरा हम निकालते हैं त्वरण। विस्थापन को लास्ट में निकालेंगे, त्वरण निकालना है, त्वरण इन टू डायमेंशन।
सबको हम टू डायमेंशन में इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। पूरा टेक्निकल है, एक जैसे बना वैसी सब का सब बनेगा। यदि एक, यदि एक में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा तो बाकी भी आपको उसी तरह से क्लियर हो जाएगा, ध्यान से समझो। अब त्वरण निकालना है तो हम त्वरण का फार्मूला लगाएंगे। क्या, चूंकि त्वरण a equal to क्या होता है, वी टी मतलब अंतिम वेग माइनस we not मतलब प्रारंभिक वेग और बटे समय। अब इन्हीं चीजों को समझाने के लिए मैं आपको ये स्टार्टिंग में बता चुका हूं। देखो ये बताया V T minus V naught, इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में इसका बेस क्लियर किया कि ये कैसे लिखना है। तो इसको अब हमको ऐसा लिखना है, ये इस बात को ऐसा लिखना है, इसीलिए मैंने आपको शुरुआत में उसका टू डायमेंशन रिप्रेजेंटेशन बताया, क्योंकि हमको आगे चल के उसे फार्मूला निकालना था। तो V T minus V naught जो मैं निकाला हूँ इसी को हम वहाँ पर पुटअप करेंगे ये, और आपको और धीरे धीरे याद भी हो जाएगा। तो जब उस वैल्यू को हम पुटअप करेंगे तो क्या लिख सकते हैं, आगे मैं लिखता हूँ। देखो that implies, अब इसको हम लिख सकते हैं ए इक्वल, ये क्या हो जाएगा V X T minus V X naught, V X naught और इंटू आई कैप प्लस ये क्या हो जाएगा V Y T, V Y T minus V Y naught into J cap, ये होगा, और अपान में इसके हो जाएगा टी, ये टी होगा। क्लियर? तो ये हमने कहाँ से लिखा, अब आप इसको नहीं पूछना सर कहाँ से लिखा, पीछे बताया मैं उसको हमने कहाँ से लिखा। ओके, अब हम इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो ट्रांसफर करने के बाद that implies यहाँ पर एसेलरेशन को भी हम दोनों, यहाँ पर भी एसेलरेशन को भी दोनों एक्सिस के लिख लेंगे, तो क्या लिखेंगे A X I cap plus A Y J cap, ऐसा लिखेंगे। इसको भी आई कैप जे कैप के फॉर्म में लिखेंगे। अब जैसे अभी हम किए थे वही काम यहाँ पर भी करते हैं, टी को इधर ट्रांसफर कर दें तो ये क्या लिखा जाएगा, that implies V X T minus V X naught, V X T minus V X naught और इंटू आई कैप और प्लस ये हो जाएगा V Y T minus V Y naught into J cap, और इसको इधर ट्रांसफर करो तो दोनों के साथ टी का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हो जाएगा A X into T I cap plus A Y into T J cap, A Y into T J cap ये होगा। अब यहाँ पर देखो वही काम हम करेंगे, आई कैप तथा जे कैप, आई कैप तथा जे कैप के गुणांकों की तुलना करेंगे, के गुणांकों की तुलना करेंगे। तो आई कैप का गुणांक क्या है आपको यहाँ पर ये दिख रहा है, और यहाँ पर आई कैप का गुणांक क्या है ये है। तो उसकी तुलना करेंगे तो देयरफॉर अपने को क्या मिलेगा यहाँ पर v x t minus v x naught equal, यहाँ पर आई कैप का गुणांक है ये ए एक्स इंटू टी, तो यह हो जाएगा ए एक्स इंटू टी। इसी प्रकार से हम जे कैप के गुणांक की तुलना करेंगे तो यहाँ जे कैप का गुणांक ये है और यहाँ पर जे कैप का गुणांक ए वाई इंटू टी है। तो क्या हो जाएगा, नेक्स्ट लाइन में हम क्या लिख सकते हैं इस तरह से v y t minus v y naught equal to a y into t. तो ये जो इक्वेशन हमारा निकला है, यह इक्वेशन अब क्या हो जाएगा, एक्स और वाई एक्सिस के लिए फार्मूला हो जाएगा। एक्स और वाई एक्सिस के लिए ये जो ऊपर लिखा गया है ये फॉर एक्स एक्सिस है, आप इसको देखो, यह एक्स एक्सिस के लिए त्वरण का फार्मूला है और नीचे जो लिखा गया है वह वाई एक्सिस के लिए त्वरण का फार्मूला है। इस प्रकार से बहुत आसान तरीके से आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। यहाँ पर देखो ये है एक्स अक्ष में वेग परिवर्तन बराबर त्वरण गुणित समय, क्योंकि यदि टाइम को इधर ट्रांसफर कर दूं तो वेग बराबर त्वरण बराबर वो इक्वेशन को कई फॉर्म में लिखा जा सकता है। ये इसका सरलतम रूप है, इसलिए मैंने इस फॉर्म में इसको लिखा हुआ है। ओके, तो ये होगा त्वरण। त्वरण को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे टू डायमेंशन में, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में। कोई प्रॉब्लम? चलिए अब इसमें लास्ट हमारा फार्मूला है वो है विस्थापन के लिए। अब हम पढ़ लें विस्थापन। उल्टा पढ़ा रहा हूं, तीसरा मैं विस्थापन को इसलिए निकाल रहा हूं क्योंकि विस्थापन का थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। विस्थापन को हम देखें किसमें, टू डायमेंशन में। तो मैं यहां पर ये फार्मूला यूज कर रहा हूं, एक बार इसको लिख देता हूं। या फार्मूला यहां पर मैं यूज करूंगा S equal to U T plus half A T square. इस फार्मूला को मैं टू डायमेंशन के लिए लिखूंगा। इस फार्मूला को मैं टू डायमेंशन के लिए लिखूंगा, इसलिए मैंने इसको रेफरेंस के रूप में यहां पर लिखा हुआ है। अब इसको टू डायमेंशन में कैसे लिखेंगे बहुत ध्यान से समझना। यहां पर आपको मालूम है कि ये विस्थापन है और विस्थापन को हम टू डायमेंशन में कैसे लिखते हैं, अभी मैंने बताया कि विस्थापन को टू डायमेंशन में R T minus R naught लिखते हैं, अभी शुरुआत में वही बताया मैं। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, that implies R T minus R naught. बहुत ध्यान से समझना, ये सब मैं स्टार्टिंग में बता चुका, एक बार और याद दिला देता हूँ, कुछ स्टूडेंट लेट में क्लास ज्वाइन करते हैं और समझते नहीं है।
क्लास को ढंग से समझना है तो आप बिल्कुल स्टार्टिंग से क्लास ज्वाइन किया करो तो समझ में आएगा आखिरी तक। ये विस्थापन मैं बताया था और विस्थापन को R T minus R naught लिखते हैं, ये मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, इसलिए मैं अभी यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, विस्थापन को R T minus R naught लिख रहा हूँ। That equal, ये क्या है, प्रारंभिक वेग, यू क्या है, प्रारंभिक वेग, और प्रारंभिक वेग को हम क्या लिखते हैं, we not. तो ये मैंने इसको we not लिखा। देखो अब संकेतों को मैं वेक्टर में कन्वर्ट कर रहा हूं टू डायमेंशन में, ठीक है, ये लिखेंगे। इसके बाद t, समय तो अदिश राशि है तो t का t रहेगा, क्योंकि समय अदिश राशि है, समय का कोई घटक नहीं होता क्योंकि वो स्केलर क्वांटिटी है। और प्लस, प्लस क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, और a को लिख सकते हैं वेक्टर a और इसका t का स्क्वायर। ये मैंने इसको सदिश रूप में लिख लिया। कोई प्रॉब्लम यहां तक? ओके। That implies, अब हम इसको लिखें R T minus R naught, तो क्या लिख सकते हैं इसको, X T minus X naught I cap, ये पीछे आपको मैं पढ़ा चुका, प्लस ये होगा Y T minus Y naught J cap, ये होगा इक्वल, इसको v को हम क्या लिख सकते हैं, V X naught I cap into T plus V Y naught J cap into T, इस तरह से हम लिख सकते हैं इसको, ये वाले पोर्शन को, और plus plus one upon two, plus one upon two इसको हम रहने देते हैं वेक्टर ए, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, A X I cap plus A Y J cap और into T square, into T square ऐसा लिख सकते हैं। अब यहां पर आप देखो, इसके तुरंत बाद, इसके तुरंत बाद हम दोनों साइड में, या मैं आई जे कैप को एक बार सेपरेट कर लेता हूं तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। That implies x, ये हो जाएगा X T minus X naught और इसका आई कैप प्लस ये हो जाएगा Y T minus Y naught का जे कैप इक्वल, अब क्या होगा देखो, यहां पर थोड़ा ध्यान देना, ये आई कैप का पोर्शन है और ये वाला आई कैप का पोर्शन है, तो आई कैप आई कैप को अलग हम सेपरेट करते हैं। तो आई कैप आई कैप को अलग सेपरेट करेंगे तो यहां से क्या बचेगा, ये हो जाएगा वी एक्स not और प्लस, प्लस याद रखना यहां से वी एक्स not और साथ में क्या है, टी है, V X naught into T है। यहां से मैं क्या करूं, प्लस वन अपॉइंट टू को अंदर मल्टीप्लाई करूं और टी स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई करूं, तो one upon two A X T square और फिर दोनों के ब्रैकेट के बाहर हम क्या लिख सकते हैं, आई कैप, मतलब कुल मिला के हमने आई कैप को कॉमन किया है। यहां से जे कैप को कॉमन करें तो प्लस क्या हो जाएगा, V y naught into t plus one upon two a y t square और इंटू जे कैप, ऐसा होगा। तो आई कैप और जे कैप को आपको कॉमन करना है, कुछ नहीं है, सावधानी से वर्क करना है। आई कैप और जे कैप को आपको कॉमन करना है। अब दोनों साइड से आप देखो तो यहाँ पर आई कैप का गुणांक इतना है और यहाँ पर आई कैप का गुणांक ये इतना है, और यहाँ पर जे कैप का जो गुणांक है, यहाँ पर जे कैप का गुणांक वो ये है और यहाँ पर जे कैप का जो गुणांक है वो ये वाला पोर्शन है। तो अब यहाँ पर हम क्या करें, जैसे अभी तक करते आए हैं, आई कैप और जे कैप के गुणांकों की तुलना कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिर लिखते हैं देयरफॉर आई कैप तथा जे कैप के गुणांकों की तुलना, आई कैप तथा जे कैप के गुणांकों की तुलना करने पर, बहुत शॉर्टकट में आपको बता रहा हूं, बहुत सिस्टमेटिक, ये बुक में आपको बहुत लेंदी मिलेगा। तो दोनों साइड से आई कैप तथा जे कैप के गुणांकों की तुलना करेंगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा, ये हमको मिलेगा x t minus x naught ये, और यहाँ से क्या मिलने वाला है, यहाँ से मिलेगा v x naught into t plus one upon two a x t square, और उसी तरह से ये मिलेगा y t minus y naught equal to ये मिलेगा v y naught into t plus one upon two a y into t square. और ये जो रिलेशन मिला है, यही रिलेशन क्या है, यही रिलेशन इसका टू डायमेंशन कंपोनेंट है। ये ऊपर वाला रिलेशन देखो, यह एक्स एक्सिस के लिए है, यह है फॉर एक्स एक्सिस, और नीचे वाला है for y axis, x axis और वाई एक्सिस। तो यहाँ पर x t minus x naught equal v x naught t plus, मतलब क्या हुआ, s equal to u t plus half a t square. देखो ये एक्स अक्ष का विस्थापन है, ये एस है, और एस इक्वल टू हो गया u t plus one upon two a t square, ये एक्स अक्ष के लिए, और ये हो गया एक्स अक्ष का विस्थापन बराबर ये u t plus half a t square. तो आप समझ गए होंगे कि हमारे पास जो ये वन डायमेंशन का फार्मूला था, इस वन डायमेंशन फार्मूला को हमने दोनों एक्सिस के लिए किस प्रकार से रिप्रेजेंट किया। तो ये बहुत आसान तरीका है, बस इसको थोड़ा सा टेक्निक से समझना होता है। कई बार मैं जानता हूँ, फिर मैं तो इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, मेरे को मालूम है, कई बार ये student i cap j cap ये देख के एकदम उलझ जाते हैं कि क्या है, क्या कुछ नहीं है उसमें।
यदि आपका प्रॉपर बेसिक क्लियर है, देखो इसीलिए मैंने आपको एकदम शुरुआत में क्या पढ़ाया, इसीलिए मैं विस्थापन को कैसे लिखते हैं बताया, वेग को कैसे लिखते हैं मैं बताया, त्वरण को कैसे लिखते हैं मैं बताया, उसके बाद फिर मैंने एक एक करके सभी टॉपिक को आपको एक्सप्लेन किया। तो इस तरीके से हम विस्थापन को निकाल सकते हैं। कभी भी ये क्वेश्चन यदि आपको एग्जाम में पूछा जाए या कहीं पर ज़रूरत पड़े तो बहुत आसानी से आप उसको लिख सकते हो, इसमें कुछ भी नहीं रखा है, बहुत आसान है। तो मैं समझता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। ये है आपका टू डायमेंशन का बेसिक इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट क्लास हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट मतलब इतना इंपॉर्टेंट कि मैकेनिकल physics का वो एक ऐसा टॉपिक है मैकेनिक्स का, जिसके बिना physics का क्वेश्चन पेपर तैयार नहीं हो सकता, ना तो स्कूल का, ना तो neet का, ना तो आईआईटी का, ना तो सीयूईटी का, ना तो एनडीए का। कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम, कोई भी बोर्ड एग्जाम, स्कूल एग्जाम ले लो, उस टॉपिक से क्वेश्चन ना आए ये हो ही नहीं सकता। एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की तो जान है, वो समझ लो। कौन से टॉपिक की बात कर रहा हूं मैं, गेस करिए आप। प्रोजेक्टाइल मोशन, प्रक्षेप गति होता क्या है? देखो आपने देखा होगा कि किसी भी पिंड को, किसी भी पिंड को यदि हम ऊर्ध्वाधर को छोड़ के, यदि हम वर्टिकल डायरेक्शन को छोड़ के, आपने इस तरह से कई बार ऐसा किया होगा कि कभी भी हम क्या करते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को वर्टिकल डायरेक्शन को छोड़ के यदि हम क्या करें, किसी और डायरेक्शन में उसको थ्रो करें, फेंकें, तो उस कंडीशन में होता क्या है। जैसे आपके पास हाथ में कोई वस्तु है, आपके हाथ में कोई वस्तु है, उस वस्तु को, उस पिंड को आप ऊर्ध्वाधर फेंकते हो। जब उसको आप ऊर्ध्वाधर फेंकते हो तो वह सीधा सीधा आपके हाथ में आ जाता है, सीधा सीधा वो आपके हाथ में आता है, ठीक है। जब आप उसको ऊर्ध्वाधर को छोड़ के किसी और दिशा में फेंकते हो तो आपने उसके कभी गति के पथ का अध्ययन किया होगा, कभी उसके गति के पथ को देखा होगा, तो आपको पता चला होगा कि वह पिंड जो है वह एक विशेष प्रकार के पथ पर गति करता है। जैसे आप क्रिकेट खेलते समय यदि आप बॉल को थ्रो किए होगे, या बैट्समैन जब बॉल को हिट करता है, सिक्स मारता है, तो आपने देखा होगा कि जो बॉल का जो गति का पथ है वह एक विशेष आकृति लिए हुए होता है और वह आकृति होता है परवलय। तो प्रक्षेप गति का जो बेसिक डेफिनेशन है वो ये है कि अभी यदि किसी भी पिंड को, यहाँ पर मैं, हम इसको बारी बारी से पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मान लो ये ग्राउंड है और इस ग्राउंड पर यदि हम किसी पिंड को कुछ कोण बनाते हुए, क्षैतिज के साथ कुछ कोण बनाते हुए यदि इस दिशा में हम थ्रो कर दें, तो आपने देखा होगा कि यह पिंड इस प्रकार के पथ का अनुसरण करते हुए वह यहाँ पर गिरता है, ऐसा। या इसका ठीक उल्टा, यदि हम किसी पिंड को ऊपर से नीचे भी फेंक दें, यदि हम किसी पिंड को, मान लो हम किसी ऊंचे टावर पर खड़े हैं और ऊंचे टावर पर यदि हम खड़े होकर इस पिंड को सपोज यहाँ से इस दिशा में फेंकें क्षैतिज, तो सीधा नहीं जाता, वो इस प्रकार से आके गिरता है, ये आपने देखा होगा। तो नीचे से जब ऊपर थ्रो करें तो, या ऊपर से नीचे थ्रो करें तब भी दोनों कंडीशन में इसका जो पथ होता है, गति का पथ होता है, वह एक विशेष प्रकार की आकृति लिए हुए होता है। और इस पथ को, ये जो पथ होता है, इसके गति का जो पथ होता है, इस पथ को हम परवलय कहते हैं। ये परवलय है, परवलय पैराबोला। पैराबोला एक ज्यामितीय आकृति है, जैसा कि वृत्त होता है, त्रिभुज होता है, चतुर्भुज होता है, उसी प्रकार से परवलय भी क्या है, एक ज्यामितीय आकृति है। इस तरह की आकृति को हम परवलय कहते हैं। mathematics में इसको डिटेल में पढ़ा जाता है। पैराबोला क्या होता है कोनिक सेक्शन में। तो maths के स्टूडेंट तो कोनिक सेक्शन mathematics में एक टॉपिक होता है क्लास 11th में, जिसको हम क्या कहते हैं, शंकु परिच्छेद, वहाँ पर डिटेल में पढ़ते हैं। लेकिन बायो के स्टूडेंट समझ लें, ये पथ परवलय कहलाता है। परवलय का एक विशेष समीकरण भी होता है जिस पर आगे हम डिस्कस करेंगे। वैसे आपने मेरा बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो देखा होगा, तो वहाँ पर ज्योमेट्री वाले सेक्शन में मैंने ये सब पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका पथ परवलय होता है, परवलयाकार होता है। तो ये है परवलय की आकृति। तो यहाँ पर परिभाषा क्या होता है प्रोजेक्टाइल मोशन का, यदि अब हम डेफिनेशन देखें तो प्रोजेक्टाइल मोशन का डेफिनेशन हम टू द पॉइंट कहें तो क्या कहेंगे, यदि किसी पिंड को, यदि किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त, मतलब उस पिंड को हमको इधर नहीं थ्रो करना है, ये जो डायरेक्शन है इस डायरेक्शन में थ्रो नहीं करना है, इस डायरेक्शन में हमको नहीं फेंकना है। ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त यदि किसी अन्य दिशा में फेंका जाए, यदि किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त किसी अन्य दिशा में फेंका जाए तो वह पिंड, वह पिंड एक परवलयाकार पथ पर गति करता है या उसका पथ परवलयाकार होता है। इस गति को हम क्या कहते हैं, प्रक्षेप गति कहते हैं और उस पिंड को प्रक्षेप कहते हैं, ट्रेजेक्टरी बोलते हैं। इस तरह से परवलय का, परवलयाकार इसका गति होता है। एक बार और परिभाषा को ध्यान से सुनो। यदि किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त किसी अन्य दिशा में फेंका जाए तो उस पिंड के गति का पथ परवलयाकार होता है। इस गति को प्रक्षेप गति कहते हैं और उसके पथ को प्रक्षेप्य कहते हैं, ठीक है, उसके पथ को प्रक्षेप कहते हैं। यह है प्रक्षेप गति का डेफिनेशन। तो क्लियर समझ में आ गया सबको क्या होता है। अब दो तरीके से हमको इसको पढ़ना है, एक ये तरीका, एक ये तरीका। इसको हम बोलते हैं क्षैतिज प्रक्षेप, क्योंकि इसको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फेंका गया है। इसको बोलते हैं ऊर्ध्वाधर या तिर्यक प्रक्षेप कहा जाता है, इसको ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल कहा जाता है। तो सबसे पहले हम इसको पढ़ लेंगे, पहले नंबर में इसको पढ़ेंगे और दूसरे नंबर में इसको पढ़ेंगे। ये है प्रक्षेप गति का इंट्रोडक्शन कि प्रक्षेप गति होता क्या है।
क्लियर यहाँ तक आपको? ये कर्व का पाथ इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर हर पॉइंट पर गुरुत्वीय त्वरण नीचे कार्य करता है। जैसे जैसे पिंड ऊपर जाता है तो गुरुत्वीय त्वरण जी का मान क्या होता है, उसको नीचे की ओर खींचते जाता है इस तरह से, और यहाँ पर इसका जाके क्षैतिज वेग घटक शून्य हो जाता है और उसके बाद फिर वो नीचे आना शुरू करता है ठीक मिड पॉइंट से। अभी डिटेल में पढ़ेंगे हम इसको तो आपको सब चीज़ मैं समझाऊंगा। चलिए, तो पहला हम पढ़ें क्षैतिज प्रक्षेप। पहला जो हमारा टॉपिक है वह क्षैतिज प्रक्षेप है, मतलब पिंड को क्षैतिज दिशा में फेंका गया है। दो पढ़ना है, एक क्षैतिज प्रक्षेप और दूसरा ऊर्ध्वाधर प्रक्षेप। दोनों को बारी बारी से हम पढ़ेंगे, एक एक टॉपिक एक दिन पढ़ेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक टॉपिक को बहुत अच्छे से हंड्रेड परसेंट एक दिन के क्लास में करना है, उसके बाद फिर दूसरे को करना है। प्रक्षेप गति को बहुत डिटेल में पढ़ना है, वो इसलिए क्योंकि आपको मालूम है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एक एक चीज़ को बहुत ध्यान से अपने को डिस्कस करते हुए पढ़ना है। चलिए, तो सबसे पहले पढ़े अपन क्षैतिज प्रक्षेप। चित्र बना ले पहले अपन। ये मान लो कोई हॉरिजॉन्टल प्लेन है, धरातल है, और यहाँ पर हमने एक इस प्रकार से एक टावर ले लिया, सपोज एक ऊंचाई है। अब यहाँ पर क्या किया गया है, एक पिंड को इस दिशा में फेंका गया। मान लो किसी पिंड को, ये क्षैतिज दिशा है, इस दिशा में किसी पिंड को फेंका गया। मान लो एक पिंड है, इसको उस दिशा में फेंका गया है। ये कोई पिंड है, इसको हम इस दिशा में यू वेग से फेंकते हैं। यू प्रारंभिक वेग से इसको इस दिशा में फेंका गया। लेकिन यह पिंड इस प्रकार से गति, इस प्रकार से पथ का अनुसरण करते हुए वो यहाँ पर गिरेगा। ये है उसका अंतिम पोजीशन, यहाँ पर वो गिरा। अब यहाँ पर देखो हुआ क्या है, इस दिशा में वो गति करता है। अभी मैं आपको कारण बताया। मान लो यहाँ से यहाँ तक क्षैतिज से इसकी ऊंचाई स्मॉल एच है, जो कि वास्तव में y के बराबर होगा। Y इसकी ऊंचाई है यहाँ से, और यहाँ ये x axis है और ये क्या है, y axis है। You x से इसको फेंका गया है। अब देखो होता क्या है, यहाँ पर हम टू कंपोनेंट्स पर इसका कैलकुलेशन करेंगे। आपको मैं कल के क्लास में समझाया कि हम टू डायमेंशन मोशन पढ़ रहे हैं, द्विविमी गति पढ़ रहे हैं, मतलब यहाँ पर पिंड का जो पोजीशन है वो दोनों अक्षों के सापेक्ष में चेंज होगा। देखो जैसे जैसे यह पिंड आगे गति करते हुए आगे बढ़ रहा है, जैसे यह पिंड यहाँ पहुंचा होगा तो एक्स अक्ष से वाई अक्ष से और एक्स अक्ष वाई अक्ष दोनों अक्ष से उसका पोजीशन चेंज हो रहा है। मतलब वह अपनी स्थिति को एक्स अक्ष के सापेक्ष भी परिवर्तित कर रहा है और वाई अक्ष के सापेक्ष भी परिवर्तित कर रहा है। तो चूंकि दोनों अक्षों के सापेक्ष वह अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रहा है, इसलिए इसकी गति को हम क्या कहेंगे, टू डायमेंशन मोशन कहेंगे। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर पहुंचता है। तो इसका जो गणना होगा, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर गणना तीन चार स्टेप में किया जाता है, जिसमें पहला गणना यह है कि हमको ये प्रूफ करना है कि प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। जैसे आपको यदि एग्जाम में पूछा जाए प्रक्षेप गति किसे कहते हैं, सिद्ध करो कि प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है जबकि उसको क्षैतिज दिशा में फेंका गया है। तो सबसे पहले उसके पथ को परवलयाकार आप प्रूफ करोगे। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि इसका प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है, तो इस बात को अपने को प्रूफ भी करना है, इस बात को अपने को प्रूफ भी करना है कि इसका पथ परवलयाकार कैसे होता है। तो उसके लिए हमको पहले गणना करना है। तो दो स्टेप में इसका गणना करेंगे हम। पहला इसके पहला जो होगा वो होगा क्षैतिज दिशा में। पहला है क्षैतिज दिशा में, जो कि क्या है, एक्स एक्सिस है। क्षैतिज दिशा इसका एक्स एक्सिस है। तो अभी मैं आपको बताया कि चूंकि यह टू डायमेंशन मोशन है तो दो अलग अलग दिशा में हम इसका स्टडी करेंगे, एक बार एक्स एक्सिस के लिए, एक बार वाई एक्सिस के लिए। तो सबसे पहले क्षैतिज दिशा के लिए हम इसका गणना करें। तो क्षैतिज दिशा के लिए हम इसमें गति का द्वितीय समीकरण लगा दें, s equal to U T plus half A T square. इस फार्मूला को लिखें तो इस फार्मूला से यहां से आप देखो ये जो विस्थापन होगा, ये जो विस्थापन होगा एक्स अक्ष में, ये देखो यहां से यहां तक, यहां से यहां तक का जो विस्थापन है इसको हमने क्या कह दिया, एक्स। इस बिंदु से इस बिंदु तक का जो विस्थापन है ये मान लिया हमने किसके बराबर, एक्स के बराबर। तो यहाँ पर एक्स का जो वैल्यू होगा वह एक्स होगा, एक्स इसका वैल्यू होगा। इसके बाद देखो यू, ये यू इसका प्रारंभिक वेग है और प्रारंभिक वेग इस दिशा में जो इसका प्रारंभिक वेग है वो क्या है, एक्स डायरेक्शन का वेलोसिटी है, तो वो यू ही है। क्षैतिज दिशा में उसका वेग यू है, या इसको you x भी लिखा जा सकता है या खाली यू भी लिखा जा सकता है। You x लिखने का जरूरत नहीं है इसलिए क्योंकि हमने क्षैतिज दिशा साफ साफ लिख दिया है, तो यू लिख सकते हैं। टाइम क्या होगा, टी और प्लस वन अपॉइंट टू। यहाँ पर देखो ये जो गुरुत्वीय त्वरण है, यहाँ पर जो ए का मान है वास्तव में यह जी है, इसको हम जी टी लिख सकते हैं। क्यों जी टी लिख सकते हैं? क्योंकि ये गुरुत्वीय त्वरण कार्य करता है यहाँ पर, तो गुरुत्वीय त्वरण कार्य करता है इसलिए हम जी लिखेंगे। और यहाँ पर देखो गुरुत्वीय त्वरण की जो दिशा होती है वो हमेशा ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर होती है, ऊर्ध्वाधर। और हम बात कर रहे हैं क्षैतिज दिशा में, तो उसका वैल्यू कितना होता है, जीरो। क्षैतिज दिशा में जी का वैल्यू जीरो होता है, ये ध्यान में रखना। और इंटू टी स्क्वायर ये फॉर्मेलिटी के लिए लिख देंगे, बाकी उसको हमको सीधा जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। ये समझाने के लिए मैंने आपको लिख दिया कि उसका वैल्यू जीरो होगा। That implies यहां से हम देखें तो x equal to क्या हो जाएगा, u into T, sorry u into T हो जाएगा।
और ये तो क्या हो गया, पूरा जीरो हो गया, तो प्लस जीरो। देयरफॉर यहाँ से हम चाहें तो t का मान निकाल सकते हैं, तो t equal to हो जाएगा यहाँ पर x अपान you, और ये हो जाएगा रिलेशन नंबर फर्स्ट। तो t equal to x upon u ये पहला रिलेशन है जो कि क्षैतिज दिशा के लिए है, t equal to x upon u। Clear? तो सबसे पहले हम क्षैतिज दिशा में इसका गणना करेंगे। एक एक करके आप स्टेप बाय स्टेप समझते जाओ, यदि हर स्टेप आपको क्लियर हो तो आगे कोई प्रॉब्लम ही नहीं होना है। दूसरा देखेंगे हम ऊर्ध्वाधर दिशा में। सेकंड कंडीशन है इसका ऊर्ध्वाधर दिशा में। ऊर्ध्वाधर दिशा क्या है इसका? वाई एक्सिस। ऊर्ध्वाधर दिशा को हम क्या कहेंगे? वाई एक्सिस इसका वर्टिकल डायरेक्शन है। और इस डायरेक्शन में भी यदि हम इस फार्मूला को यूज करें तो क्या हो जाएगा? S equal U T plus half A T square से, यहाँ पर भी हम लिखेंगे जी टी स्क्वायर इससे, ठीक है, या एक बार ए ही लिखो, बाद में जी लिख सकते हैं अपन। That implies, तो अब देखो ऊर्ध्वाधर दिशा में इसका विस्थापन क्या है, वाई है। अब ये हो जाएगा जीरो। जीरो क्यों होगा? देखो ये चित्र को आप देखो कि हमने पिंड को क्षैतिज दिशा में फेंका है, तो इस दिशा में इसका जो वेलोसिटी होगा u, वह क्या होगा? जीरो होगा। इनिशियल कंडीशन में हमने पिंड को क्षैतिज फेंका है, तो प्रारंभिक स्थिति में ऊर्ध्वाधर दिशा में उसका वेग का घटक क्या होगा? जीरो होगा। तो हम इसको u को जीरो लिखेंगे यहाँ पर, तो जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से देखो जीरो हो गया, और वन अपॉइंट टू, अब a को हम मैंने g लिख दिया, जी टी स्क्वायर ये होगा। That implies y equal to, अब इसको हम लिखें वन अपॉइंट टू जी, और t के मान को हम यहाँ से लाके भर देते हैं। ये t का मान जो हमने निकाला है x अपान you, तो t equal to x upon u को यहाँ पर पुटअप कर दें तो ये हो जाएगा x अपान you का होल स्क्वायर। That implies, अब आगे इसको लिखा जाए तो लिख सकते हैं y equal to one upon two g x square upon u square. Actual में यह ट्रेजेक्टरी का इक्वेशन होता है, मतलब ये प्रक्षेप का समीकरण होता है, इसे हम प्रक्षेप का समीकरण कहते हैं। लेकिन आगे यहाँ पर देखो x एक वेरिएबल है और बाकी सब कांस्टेंट है, तो यदि हम x variable को छोड़ के ये जितना कांस्टेंट है, ये जो मैंने घेर दिया उसको एक कांस्टेंट सपोज कर लें, तो हम यहाँ पर इसको आगे क्या लिख सकते हैं, देयरफॉर अब इस समीकरण को y इक्वल टू हम लिख सकते हैं, इसको मान लो हमने b सपोज कर लिया, तो y equal to b x square, जहां पर हमने b एक कांस्टेंट है जो कि सपोज किया है g upon two u square को, ये b equal to g upon two u square, ये कांस्टेंट को सपोज किया है। तो ये जो यहाँ पर इक्वेशन आया y equal to b x square, y equal to b x b x square, यहाँ जो इक्वेशन आया इस इक्वेशन में देखो ये परवलय का समीकरण होता है।
ठीक है, यही बात मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि maths के स्टूडेंट तो maths में पढ़ेंगे, बाकी लोग ध्यान रखें कि यह परवलय का समीकरण है। अब उसको आपको पहचानना पड़ेगा। जैसे वृत्त का समीकरण होता है x square plus y square equal to a square, straight line का समीकरण होता है y equal to m x, उसी प्रकार से परवलय का भी समीकरण का कई रूप है, उसमें एक रूप यह भी है। तो इसके आगे हम लिखेंगे जो कि परवलय का समीकरण है। आगे हमको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है जो कि परवलय का समीकरण है, जो कि परवलय का समीकरण है। अब यहाँ पर ये परवलय का समीकरण हो गया, तो परवलय का जब ये समीकरण हो गया तो हम क्या कर सकते हैं कि उसका पथ परवलयाकार है, क्योंकि मालूम है कि कोई भी पिंड, ज्यामिति में हम जानते हैं कि जो पथ होता है, जिसको हम पथ कहते हैं पिंड का, वो लोकस जिस आकृति का होता है वही उसका पथ होता है। तो यहाँ पर ये परवलय का समीकरण है, तो लिख सकते हैं अतः, यहाँ से प्रूफ हो गया, अतः प्रक्षेप, अतः प्रक्षेप का पथ परवलयाकार, प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। यहाँ पर हमारा एक क्वेश्चन कंप्लीट होता है। यदि हमको एग्जाम में यह पूछा जाए कि सिद्ध कीजिए कि प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है, तो हमको यहाँ तक उसको प्रूफ करना है। कोई टाइम चेंज नहीं हो सकता भाई, जैसे जैसे टीचर के वो टाइम अवेलेबल है उसके हिसाब से क्लास चल रहा है, टाइम चेंज नहीं हो सकता। आप जिन लोग जिनको लाइव क्लास आते नहीं बनता वो बाद में रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं, टाइम चेंज करना पॉसिबल नहीं है। सभी टीचर अपने टाइम पर अरेंज हैं, किसी का किसी टाइम में किसी टाइम में और जगहों में क्लास होते रहता है, इसलिए टाइम हमारा फिक्स है। यदि आप लाइव क्लास में नहीं आ पाते हो तो आप रिकॉर्डेड देख सकते हो। ओके, क्लियर यहाँ तक? तो यहाँ पर प्रूफ हो गया कि प्रक्षेप का पथ क्या होता है, परवलयाकार होता है। चलिए अब हम इसमें नेक्स्ट टॉपिक देखें, उड्डयन काल। उड्डयन काल, टाइम ऑफ फ्लाइट। आपको एग्जाम में यदि उड्डयन काल निकालने के लिए बोले तो आगे हमारा टॉपिक कंटिन्यूअस होगा, और ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर न्यूमेरिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। उड्डयन काल का मतलब क्या होता है, देखो जैसे हम पिंड को यहां से थ्रो करते हैं, जैसे हम पिंड, पिंड को इस पोजीशन से थ्रो करते हैं, तो यहां से थ्रो करने पर ये हमारा पिंड है, और जैसे हम इसको यहां पर थ्रो किए तो ये गति करते हुए इस पोजीशन पर पहुंचता है। तो जितने देर तक वह गति करता है वह समय, जितने समय तक वो एयर में रहता है, हवा में रहता है, उड़ते रहता है। उड्डयन का मतलब होता है फ्लाइंग करना, टाइम ऑफ फ्लाइट। तो जितने समय तक वह गति करता है या प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच का जो समय अंतराल होता है उसको हम क्या कहते हैं, उड्डयन काल कहते हैं। नाम से स्पष्ट है, उड्डयन मतलब उड़ना, या इंग्लिश में हम उसको कहते हैं क्या, time of flight. Time of flight की कितने देर तक वो उड़ता है, ये टाइम ऑफ फ्लाइट कहलाता है। तो उड्डयन काल कैसे निकालेंगे हम, देखो इसके लिए हम ऊर्ध्वाधर कंडीशन में ये वर्टिकल डायरेक्शन में उड़ेगा, क्योंकि वो नीचे आता है, ये ध्यान में रखना। तो S equal, ये फार्मूला लगा देते हैं, S equal to U T plus half A T square. इस फार्मूला को यदि हम लगा दें तो ये वर्टिकल डायरेक्शन में जो टोटल वो गति करता है वो y के बराबर होता है। वो वर्टिकल डायरेक्शन में टोटल वो जो गति करता है वह y के बराबर होता है, क्योंकि वह क्या है, y अक्ष पर गति कर रहा है, ठीक है। और u vertical direction में u zero होता है तो हो जाएगा वन अपॉइंट टू और जी टी स्क्वायर, इस प्रकार से। अब ये जो y है जिसको हमने यहाँ पर सीधा h ही लिख देते हैं, हमने चित्र में आपको बताया कि ये h के बराबर होता है, y जो है h के बराबर होता है, उतनी हाइट पर उसको रखा जाता है। That implies, आगे इसको हम सॉल्व करें तो इन दोनों को इधर ट्रांसफर कर दो तो टी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा two h upon g, therefore t का वैल्यू हो जाएगा root of two h upon g. तो ये उड्डयन काल का फार्मूला होता है। इस तरह से आप ध्यान रखना कि यदि क्षैतिज दिशा में गति कराया जाए पिंड को तो उसका जो उड्डयन काल होता है वो t equal to root of two h upon g होता है, ठीक है। Root of two h upon g, ये इसका उड्डयन काल होता है। क्लियर? मुस्कान क्लियर नहीं दिख रहा है? क्लियर नहीं दिख रहा है मतलब कुछ आपको नेटवर्क इशू होगा। बिल्कुल नेट के लिए, neet के लिए सफिशिएंट क्या भाई, neet या jee का प्रिपरेशन करना है तो सबसे पहले तो आपको बेसिक फाउंडेशन ही स्टार्ट करना पड़ेगा। तो कोई टॉपिक सफिशिएंट नहीं होता, हर टॉपिक का अपना इंपॉर्टेंस है। ये बेसिक है और यहीं से आपको पढ़ाई शुरुआत करना पड़ेगा। ये है उड्डयन काल का formula, t equal to root of two h upon g. ये आपको याद रखना पड़ेगा कि उड्डयन काल क्या होता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, इसमें देखो इसको हम कहते हैं क्षैतिज परास, हॉरिजॉन्टल रेंज। क्षैतिज परास क्या होता है देखो, क्षैतिज परास यहाँ पर आप फिगर से समझो, जब कोई पिंड को हम इस तरह से थ्रो करते हैं तो यहाँ पर ये स्टार्टिंग में यहाँ पर मैं बताया, ये जो पोजीशन होता है यहाँ से लेके जब वो यहाँ तक पहुँचता है, इस पोजीशन से इस पोजीशन तक पहुँचता है, तो एक्स अक्ष में जितनी दूरी तय करता है उसको हम क्षैतिज परास कहते हैं और इसको हम आर से प्रदर्शित करते हैं, आर फॉर रेंज। आपने सुना होगा मिसाइल का रेंज, कि इस मिसाइल का रेंज इतना है, मिसाइल का रेंज 5000 किलोमीटर है। इसका मतलब यह हुआ कि वह मिसाइल 5000 किलोमीटर तक क्षैतिज दूरी में जाके गिरेगा, उसी को उसको रेंज कहते हैं, हिंदी में उसको परास कहते हैं। इस प्रकार से आप देखो कि यहाँ पर जो रेंज है क्षैतिज परास, ये जो क्षैतिज परास है वह एक दूरी है और दूरी बराबर क्या होता है देखो, क्षैतिज परास को यदि हम आर से रिप्रेजेंट करें, क्षैतिज परास को यदि हम आर से रिप्रेजेंट करें तो क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू हम कैसे निकालेंगे देखो, आर वेग बराबर दूरी बटे समय, वेग बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी बराबर वेग गुणी समय होता है, तो यहाँ पर ये आर हो जाएगा और वेग क्या है यू, क्षैतिज दिशा में उसका वेग क्या है यू है, और बटे समय ये फ्लाइट टाइम, तो आर इक्वल टू हो जाएगा you into अभी जो हमने निकाला है root of two h upon g, तो u into root of two h upon g, ये टी के मान को root of two h upon g के मान को यहाँ पर पुटअप कर देंगे तो ये मिल जाएगा हमको उसका क्षैतिज परास। इस प्रकार से पिंड कितनी दूरी तय करेगा या उसका परास कितना होगा, ये क्वेश्चन बनाना है तो हमको r equal to u into root of two h upon g से बनाना होगा। जितना भी फार्मूला यहाँ पर डिराइव हो रहा है वो सभी फार्मूला आपको याद करना है। जितना भी फार्मूला यहाँ पर डिराइव हो रहा है सब आपको याद करना है, अदरवाइज इसके न्यूमेरिकल्स नहीं बनेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है किसी क्षण पर प्रक्षेप का वेग। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से समझो। किसी पर्टिकुलर टाइम पर किसी क्षण पर प्रक्षेप का वेग, किसी पर्टिकुलर टाइम पर इसका वेग क्या होता है ये हमको समझना है। किसी क्षण पर का क्या मतलब है, देखो यहाँ पर एक एट एनी इंस्टेंट, यहाँ पर आप फिगर में देखो, ये जब प्रक्षेप करता है, प्रक्षेप गति करता है कोई भी पिंड, तो गति करते हुए क्या होता है, जब अपने पथ पर चलता है तो मान लो किसी विशेष परिस्थिति पर, विशेष स्थिति पर यह पहुंचता है, ये किसी क्षण, तो किसी क्षण पर जब वह पिंड पहुंचता है, मतलब प्रक्षेप गति करते हुए किसी पर्टिकुलर टाइम पर वो जब कहीं होता है तो उस समय उसका वेग क्या होता है ये हमको निकालना है। तो यहाँ पर इसका वेग निकालने के लिए हम क्या करेंगे, किसी पर्टिकुलर टाइम पर उसका वेलोसिटी जो है उसको जानने के लिए हम वहाँ पर एक स्पर्श रेखा खींचते हैं ये, क्योंकि हम जानते हैं कि जब कोई पिंड वक्र के पथ पर, यदि कर्व के पथ पर गति करता है तो उस बिंदु पर उसकी जो गति की दिशा होती है वह उस बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा की दिशा में होती है। तो ये हमने यहाँ पर एक स्पर्श रेखा खींचा और इसके दो हम कंपोनेंट ले लेते हैं, इसके हम दो कंपोनेंट ले लेते हैं। एक कंपोनेंट हमने ये ले लिया क्षैतिज और एक कंपोनेंट हमने ये ऊर्ध्वाधर ले लिया। अब यहाँ पर चित्र को थोड़ा ध्यान से समझना, यहाँ पर ये जो कोण है, ये कोण, इसको मान लो हमने बीटा ले लिया, इस दिशा में इसका वेग इसके समांतर है तो u होगा, लेकिन इस दिशा में इसका जो वेग होगा वो v equal to u plus A T से, v equal to u plus A T, तो u यहाँ पर जीरो है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा जी टी, ए टी मतलब यहाँ पर जी टी, तो इस दिशा में वेग का घटक जी टी होगा और इस दिशा में वेग का घटक u होगा, और ये मान लो क्या है बीटा है, और ये इसके परिणामी वेग के दिशा है, ये परिणामी, परिणामी वेग की दिशा है भी। अब यहाँ पर हम एक लंब खींच दें, यदि हम यहाँ पर एक लंब ड्रा कर दें, यहाँ से इस प्रकार से हमने एक लंब खींच दिया तो एक समकोण त्रिभुज मिल जाएगा। और इस समकोण त्रिभुज में यदि हम पाइथागोरस थ्योरम लगा दें तो भी यहाँ पर कर्ण है, ये इसका लंब है और ये जो जी टी है इसके समानांतर है, वो उसका आधार है। तो वहाँ पर उसका जो वेग हो जाएगा, चित्र को ध्यान से समझो, चित्र समझे बिना कैलकुलेशन समझ में नहीं आएगा। तो किसी क्षण पर पिंड का जो वेग होगा, किसी क्षण पर पिंड का जो वेग होगा v, वो हो जाएगा अंडर रूट ऑफ पाइथागोरस के प्रमेय से जी टी का स्क्वायर प्लस यू स्क्वायर, ये होगा उसका वेग, ये वेग होगा। और v equal to इस प्रकार से इसको क्या लिखा जा सकता है, under root g square t square plus u square. इस प्रकार से g square t square plus u square क्या होता है, उस क्षण पर वहां पर वेलोसिटी होता है। ये इसका वेलोसिटी का फार्मूला है। अब चाहे तो हम वहां पर उसकी दिशा भी बता सकते हैं, उस पर्टिकुलर क्षण पर उसकी दिशा। यदि हम उस क्षण पर उसकी दिशा निकालना चाहें तो दिशा निकालने के लिए वहां पर हम निकालेंगे टेन बीटा, टेन बीटा। अब टेन बीटा निकालें तो चित्र को देखो, यहाँ पर यदि हम टेन बीटा निकालें तो टेन बीटा बराबर हो जाएगा लंब बटे आधार। तो लंब यहाँ पर क्या है, ये जी टी है और आधार क्या है इसका यू। तो लंब बटे आधार, तो टेन बीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, G T upon U, G T upon U होगा। देयरफॉर यदि हम इसको बीटा इक्वल टू निकालना चाहें, बीटा इक्वल टू, तो टेन को उधर जाके हम लिख सकते हैं टेन इनवर्स, तब ये टेन इनवर्स हो जाएगा और टेन इनवर्स ये हो जाएगा जी टी अपान यू. ये है टेन इनवर्स का फार्मूला दिशा निकालने का। तो इस प्रकार से ये इसका दिशा निकलेगा। ये हो गया क्षैतिज परास का कंडीशन। तो क्षैतिज परास के कंडीशन में हमने क्या क्या पढ़ा एक बार देखो ध्यान से। सबसे पहले हमने देखा प्रक्षेप गति क्या है, ये देखा। सबसे पहले हमने देखा कि प्रक्षेप गति क्या है, प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होता है। तो जब किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर के अतिरिक्त किसी अन्य दिशा में फेंका जाता है तो वह परवलयाकार पथ पर गति करता है और इस गति को हम प्रक्षेप गति कहते हैं। फिर हमने देखा कि क्षैतिज प्रक्षेप में क्या होता है, जब किसी पिंड को क्षैतिज दिशा में फेंका जाता है तो उसका पथ परवलयाकार होता है। ये हमने सबसे पहले डिराइव किया, पहले क्षैतिज दिशा के लिए कंपोनेंट निकाला, फिर ऊर्ध्वाधर दिशा में निकाला और ये हमने निकाला और बताया कि जो कि परवलय का समीकरण है। तो ये परवलय का समीकरण है, इसलिए क्या है, प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। फिर हमने देखा उसका उड्डयन काल, कि उसका उड्डयन काल कितना होता है, तो t इक्वल टू होता है root of two h upon g, ये सूत्र आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट है क्षैतिज परास, r equal to u under root two h upon g. फिर हमने देखा किसी क्षण पर प्रक्षेप का वेग, velocity of projectile at any instant. तो ये इसका पहला पार्ट कंप्लीट हुआ। ये इसका पहला पार्ट है जिस पार्ट में हमने पढ़ा कि जब हम पिंड को क्षैतिज दिशा में फेंकते हैं तो उसका पथ परवलयाकार कैसे होता है। तो ये हमारा ये टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा जब पिंड को हम ऊर्ध्वाधर की ओर फेंकते हैं तो उसकी गति की दिशा क्या होती है। ओके, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? बहुत से फार्मूले डिराइव करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक करके आप उसको समझते जाओ। देखो सबसे पहले हम देखते हैं तिर्यक प्रक्षेप होता क्या है। तिर्यक प्रक्षेप का मतलब क्या है? Oblique projectile. Oblique projectile क्या है ये हमको सबसे पहले समझना है। एक बार मैं आपको प्रीवियस लेक्चर थोड़ा सा रिवाइज करा दूं, याद दिला दूं। That means previous lecture में हमने ये देखा कि किसी पिंड को जब ऊपर से क्षैतिज दिशा में फेंका जाता है, मतलब हमने वहां पर ऐसा पढ़ा, ये क्षैतिज धरातल है, ये कोई हाइट है, और यहाँ से हमने ये देखा कि यदि किसी पिंड को इस दिशा में फेंका जाए तो इस तरह से वह गिरता है, मतलब इस तरह से वो गति करता है और ये उसका पथ परवलयाकार होता है। इसको बोलते हैं क्षैतिज प्रक्षेप। ये हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा है। आज के क्लास में हमको तिर्यक प्रक्षेप पढ़ना है, जो कि ऊर्ध्वाधर प्रक्षेप भी कहलाता है। तो ये हम पहले क्लास में पढ़ चुके हैं, जो स्टूडेंट नहीं पढ़े हैं वो इसके प्रीवियस टॉपिक से उसको रिवाइज कर लेंगे, ठीक है, प्रीवियस टॉपिक से उसको रिवाइज कर लेंगे। तो तिर्यक प्रक्षेप होता क्या है ये हम सबसे पहले आपको समझा दें। तो यहाँ पर हम फिगर बनाते हैं, ये फिगर ध्यान देना, सब कुछ फिगर के एक्सप्लेनेशन पर बेस्ड है, इसलिए आपको फिगर को बहुत ध्यान से समझना है और मेरे साथ आपको ड्रा भी करना है। अपने रफ कॉपी पर आप ड्रा भी करो इसको तो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर देखो, ये सपोज एक्स एक्सिस है, ये सपोज एक्स एक्सिस है और ये एक क्षैतिज धरातल है, मतलब अर्थ का सरफेस है सपोज, ये एक्स एक्सिस है और ये इसका वाई एक्सिस है। हमको मालूम है कि प्रक्षेप गति जो होता है वह टू डायमेंशन होता है, यह गति टू डायमेंशन है, द्विविमीय गति है। तो एक एक्सिस एक्स हुआ, एक वाई एक्सिस हुआ, दोनों के रेस्पेक्ट में वह अपने पोजीशन को चेंज करता है। अब सपोज यहां से किसी पिंड को थीटा कोण बना के प्रक्षेपित किया जाता है, तो मान लो वह प्रक्षेप इस प्रकार से ऐसा गति करता हुआ यहां पर गिरता है, ठीक है। तो मान लो हमने किसी पिंड को यहां से थ्रो किया, वो पिंड, मैं छोटा सा यहां पर ऑब्जेक्ट बना दूं, सपोज ये ऑब्जेक्ट को हम यहां से थ्रो किए और ये ऑब्जेक्ट इस पॉइंट पर आके गिरता है इस तरह से। इस ऑब्जेक्ट को यहां से थ्रो किया गया, मान लो क्षैतिज के साथ में थीटा कोण बना के, ये क्षैतिज के साथ में थीटा कोण बना के इसको थ्रो किया गया है, that means ये जो कोण है वो क्या है, थीटा है, और इसको यू वेग से फेंका गया है।
चित्र में जो कंपोनेंट्स मैं आपको बताऊंगा वो सभी कंपोनेंट्स आपको बहुत ध्यान से समझना है, क्योंकि जब तक ये पूरे कंपोनेंट्स आप ध्यान से नहीं समझोगे तब तक आपको टॉपिक समझ में नहीं आएगा। मतलब पूरा कैलकुलेशन फिगर पर बेस्ड है, डायग्राम पर बेस्ड है, ठीक है, क्लियर। अब इसमें होगा क्या, देखो जब हम इसको थीटा कोण से यू इस डायरेक्शन में फेंकेंगे तो इसके दो घटक होंगे, क्योंकि सदिश का घटक हम जानते हैं क्षैतिज घटक और ऊर्ध्वाधर घटक। तो ये इसका क्षैतिज घटक होगा और इस दिशा में चूंकि थीटा के पास है तो थीटा का पास वाला क्या होता है, कास होता है, ऐसा मैंने आपको बताया था। तो थीटा का पास वाला कास होता है, इसलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे उसको कास, तो ये हो जाएगा you cos theta, ये you cos theta होगा। और थीटा का जो दूर वाला होता है वह साइन थीटा होता है, तो थीटा का दूर वाला साइन थीटा होता है, इसलिए हम क्या करेंगे दूर वाले कंपोनेंट को हम साइन थीटा लिखेंगे। इस प्रकार से ये वाला जो कंपोनेंट है ये हो जाएगा you sine theta. Okay, तो u cos theta u sine theta इसके दो कंपोनेंट होंगे, क्षैतिज घटक you cos theta और ऊर्ध्वाधर घटक you sine theta. यहाँ पर ये जो पोजीशन है ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, और जब ये अपने हाईएस्ट पॉइंट पर होता है उस समय कैसा कंडीशन होता है ये ध्यान से समझना। ये इसका एच है और इस पॉइंट के बाद, इस पॉइंट के बाद जो पिंड है वह यहाँ तक ऊपर जाता है, उसके बाद फिर ये पिंड यहाँ से नीचे आता है। तो हाईएस्ट पॉइंट पर इसका जो क्षैतिज दिशा का घटक होता है वो you cos theta होता है और ऊर्ध्वाधर घटक यहाँ पर शून्य हो जाता है, क्योंकि अब यह ऊर्ध्वाधर दिशा में गति नहीं करता। क्लियर। और इसको हम सपोज कर लेते हैं एच, ये इसका एच हाइट है, यहाँ तक ये एच कहलाता है। अब कंडीशन के हिसाब से फिगर को और हम चेंज करते जाएंगे, लेकिन बारी बारी पहले हम फार्मूला कैलकुलेट करते जाते हैं, फिगर को आगे हम मॉडिफाई करते जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ तक हम अब हम समझें इसको। सबसे पहला हमारा काम क्या है कि प्रक्षेप का समीकरण निकालेंगे। सबसे पहले प्रक्षेप का पथ परवलाकार होता है, ये हमको प्रूफ करना है। तो सबसे पहले जब गणना हम स्टार्ट करेंगे तो हम पहले गणना में, आपको याद याद होगा प्रीवियस टॉपिक में हमने सबसे पहले क्या निकाला था कि प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। इसके बाद हमने निकाला था उड्डयन काल, और इसके बाद हमने निकाला था क्षैतिज परास। उसी तरह से one by one by one यहाँ पर फार्मूला को हम डिराइव करेंगे। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर निकालना है क्या कि प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है, या इसको हम कहते हैं प्रक्षेप का समीकरण। ठीक है, प्रक्षेप का समीकरण, प्रक्षेप का समीकरण हम सबसे पहले निकालेंगे। तो पहले हम इसका कैलकुलेशन करेंगे एक्स एक्सिस के लिए। यहां पर हमने लिख दिया for X axis. X axis का मतलब मैं इसको पहले क्षैतिज लिख दूं, क्षैतिज दिशा में, और क्षैतिज दिशा का ही मतलब है क्या एक्स एक्सिस, क्षैतिज दिशा में मतलब एक्स एक्सिस। सबसे पहले हम इसको क्षैतिज दिशा में निकालेंगे कि जब उसको क्षैतिज दिशा में हम प्रक्षेपित करते हैं वो कंपोनेंट पर तो क्या होगा। यहाँ पर हम समीकरण यूज करेंगे, गति का द्वितीय समीकरण। इस फार्मूला को हम यूज करेंगे S equal to U T plus half A T square. ये इसको हम क्षैतिज दिशा के लिए अप्लाई करेंगे। तो आप देखो क्षैतिज दिशा के लिए इसका जो डिस्प्लेसमेंट है, तो हम ये मान लेते हैं कि वह क्षैतिज दिशा में यहाँ से यहाँ तक x दूरी तय करता है, ये हम मान लेते हैं। मान लो x उसका कंपोनेंट, यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी दूरी क्या है, x है। तो क्षैतिज दिशा में उसका जो विस्थापन होगा उसको हम क्या लिख सकते हैं, x लिख सकते हैं। तो क्षैतिज दिशा के विस्थापन को x लिखें तो ये हो जाएगा x equal you. क्षैतिज दिशा में u वेग का घटक क्या है, u cos theta. तो क्षैतिज दिशा में हम वेग का घटक u के जगह में क्या लिखेंगे, u cos theta और इंटू टी और प्लस यहाँ पर देखो a त्वरण है जो कि यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण है क्योंकि हम उसको ऊपर फेंक रहे हैं, तो त्वरण का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, वन अपॉइंट टू। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ a इक्वल टू जी है और जो कि जीरो के बराबर है, तो पूरा का पूरा इसको मैं एक साथ यहाँ पर जीरो लिख देता हूँ, इसको जी टी स्क्वायर ही लिख देता हूँ मैं, जी टी स्क्वायर, गुरुत्वीय त्वरण है इसलिए। तो यहाँ पर जी का वैल्यू जीरो क्यों हो जाएगा, क्योंकि जी क्षैतिज दिशा में कार्य नहीं करता। जी हमेशा, जी का जो डायरेक्शन होता है वह हमेशा लंबवत नीचे की ओर होता है, ऊर्ध्वाधर दिशा में होता है। गुरुत्वीय त्वरण कभी भी क्षैतिज दिशा में कार्य नहीं करता। और चूंकि हम क्षैतिज दिशा की बात कर रहे हैं तो क्षैतिज दिशा होने के कारण यहाँ पर ध्यान रखना जो भी प्रॉपर्टी यूज होगा वो क्षैतिज दिशा के लिए होगा। तो क्षैतिज दिशा में जी का वैल्यू जीरो होता है, इसलिए हमने उसको जीरो लिख लिया। पिछले बार भी हमने यही किया था। यदि आपको पिछला कैलकुलेशन याद है तो समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो वैसे एक चीज हमेशा ध्यान रखना, physics का कोई भी कैलकुलेशन जब कोई भी चैप्टर चलते रहता है तो आगे का जो कैलकुलेशन है वो उसके ठीक पीछे के टॉपिक के कैलकुलेशन पर बेस्ड होता है, इसलिए आपको रेगुलर टॉपिक को तैयार करके आना चाहिए। रेगुलर आप टॉपिक तैयार करके आएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये हो जाएगा। अब यहाँ से हम t का वैल्यू निकालें तो देयरफॉर यहाँ से t का मान निकालें तो क्या हो जाएगा, देखो देयरफॉर t equal to, इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो x upon u cos theta, t equal to x upon u cos theta होगा। और ये हम दे देते हैं इसको रिलेशन नंबर फर्स्ट। यहाँ पर हमने t का मान निकाल लिया। आपको यदि याद होगा प्रीवियस टॉपिक तो पहले हमने t का मान x अपान you निकाला था, क्योंकि वहां पर u का घटक नहीं था तो x अपान you निकाला था, ठीक है। ये हो गया क्षैतिज दिशा में।
अब हम कैलकुलेशन करते हैं, अब नेक्स्ट स्लाइड में ही लिख लेते हैं इसको ऊर्ध्वाधर दिशा में। सेकंड पार्ट है इसका ऊर्ध्वाधर दिशा में, ऊर्ध्वाधर दिशा में। और ऊर्ध्वाधर क्या है, ऊर्ध्वाधर दिशा क्या है यहाँ पर, वाई एक्सिस, ऊर्ध्वाधर दिशा है इसका वाई एक्सिस। अब हम इसका वाई एक्सिस में यदि हम कंपोनेंट फाइंड करें तो वाई एक्सिस में सेम यही प्रॉपर्टी को यहाँ पर अप्लाई करते हैं। कौन सा इक्वेशन यूज करेंगे अपन, second, S equal U T plus half G T square. ये तो वाई एक्सिस में इसका जो विस्थापन है वो क्या है, देखो यहाँ से फिगर से ये एच है और इस एच को हम ले लेते हैं वाई के बराबर, बाद में उसको एच लिखेंगे हम। तो एच क्या है यहाँ पर, वाई के बराबर है, मतलब यहाँ पर इसका जो हाईएस्ट डिस्प्लेसमेंट है वो वाई है। जैसे क्षैतिज में एक्स था वैसे ऊर्ध्वाधर में वाई है। तो विस्थापन को हम क्या ले लेंगे, वाई। तो इस तरह से देखो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, देखो ये y equal, अब ऊर्ध्वाधर दिशा में u का घटक क्या है, u sine theta, u sine theta into T, और चूंकि पिंड ऊपर जा रहा है g नीचे कार्य करता है तो माइनस हो जाएगा one upon two G T square. यहाँ पर g का वैल्यू माइनस क्यों हुआ, क्योंकि पिंड को हम ऊपर की ओर फेंक रहे हैं और g कार्य करेगा नीचे की ओर, तो इस प्रकार से हो जाएगा one upon two G T square. That implies आगे इसको सॉल्व किया जाए तो y equal to u into sine theta, और यहाँ पर हम t का वैल्यू यहाँ से पुटअप कर देते हैं, तो t का वैल्यू हम निकाल कर रखे हैं x upon u cos theta, x upon u cos theta, ये वैल्यू को अपन पुटअप कर देते हैं x upon u cos theta, ये हो गया, और minus one upon two G, और ये हो जाएगा x upon u cos theta का होल स्क्वायर, ये होगा। हाँ, अब आगे देखो इसके बाद क्या क्या सॉल्व होता है। यहाँ से, यहाँ से u u के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हम इस u को u के साथ में कटा देते हैं, ये इसके साथ में कट जाएगा, बाकी तो और कोई कट नहीं रहा है। तो इसको क्या लिखा जा सकता है, आगे ध्यान से समझना। That implies y equal to sine theta upon cos theta tan theta होगा, तो x into tan theta, x into tan theta minus one upon two G, और यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर और नीचे में क्या है, ये टू तो लिख दिया हूं मैं, u square cos square theta. और ये जो रिलेशन आया है, ये जो रिलेशन आया है, आपको ध्यान होगा कि मैंने न्यूमेरिकल से स्टार्ट कर दिया था, वहां पर इस फार्मूला को मैं यूज कर रहा था। यदि आप कल के क्लास में आए थे, कल के लाइव क्लास में आप रहे होगे तो आपको याद होगा इस फार्मूला को मैं यूज कर रहा था। तो यही फार्मूला है जिसको हमको वहां पर यूज करना है। बाद में मैंने अपनी प्लानिंग चेंज की, फिर इसको मैं पढ़ाया, और ये कहलाता है इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, मतलब प्रक्षेप का समीकरण। ये प्रक्षेप का समीकरण है, इसको याद रखोगे आप। यह प्रक्षेप, इसको प्रक्षेप का समीकरण कहते हैं।
इसको आप याद रखोगे। और इसके बाद हम क्या करें, इस प्रक्षेप के समीकरण में हम थोड़ा सा चेंज करें। किस तरह का चेंज करें, ये जो टेन थीटा है इसको एक कांस्टेंट सपोज कर लें और यहाँ पर एक्स स्क्वायर को छोड़ के ये जितना वैल्यू है उसको एक कांस्टेंट सपोज कर लें। ये दोनों को हम यदि एक कांस्टेंट सपोज कर लें तो दोनों को कांस्टेंट सपोज करने पर यहाँ पर जो इक्वेशन आएगा वो क्या आएगा, देखो ये हो जाएगा y equal, और इस टेन थीटा को मैं b सपोज कर लिया तो हो जाएगा y equal to b x minus ये one upon two g upon u square cos square theta को यदि a सपोज कर लिया तो हो जाएगा माइनस ए एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा। और यहाँ पर आपको लिखना है जहां जहां b बराबर टेन थीटा और a बराबर g square upon two u square cos square theta. तो इसको हमने b सपोज किया है, इसको a सपोज किया है, तो इक्वेशन इस फॉर्म में आ जाएगा। और जब इस इक्वेशन इस फॉर्म में आएगा तब हम इस इक्वेशन को तब हम इस इक्वेशन को क्या कह सकते हैं, इक्वेशन ऑफ पैराबोला। यह पैराबोला का एक इक्वेशन है, क्योंकि पैराबोला के बहुत तरह के इक्वेशन होते हैं, इसमें से एक इक्वेशन ये होगा, तो इसको लिखेंगे जो कि परवलय का समीकरण है, जो कि परवलय का समीकरण है, जो कि परवलय का समीकरण है। अतः अतः प्रक्षेप का अतः प्रक्षेप का पथ अतः प्रक्षेप का जो पथ होता है वह परवलयाकार होता है। एक टॉपिक यहाँ पर प्रूफ होता है। यदि आपको एग्जाम में पूछा जाए कि सिद्ध करो प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है, तो आप यहाँ तक प्रूफ करोगे। मैंने आपको प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था कि क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है प्रक्षेप गति किसे कहते हैं, सिद्ध कीजिए कि प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है। तो यदि आपके टीचर ने आपको कंडीशन नहीं दिया है तो आप उसको क्षैतिज प्रक्षेप के लिए भी प्रूफ कर सकते हैं और तिर्यक प्रक्षेप के लिए भी प्रूफ कर सकते हैं, मतलब इसके लिए भी प्रूफ कर सकते हैं। ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ तिर्यक प्रक्षेप के लिए, इसके लिए भी, दोनों में से किसी के लिए प्रूफ कर सकते हैं। लेकिन एग्जाम में यदि आपके टीचर ने पूछा है कि प्रक्षेप गति किसे कहते हैं, सिद्ध करो प्रक्षेप का पथ परवलयाकार होता है जबकि पिंड को क्षैतिज दिशा में फेंका गया है, यदि ऐसा बोल दे तब आप वहां पर बाउंडेड हो जाते हैं। बाउंडेड हो जाते हैं मतलब प्रतिबंधित हो जाते हैं, वहां पर आपको वही वाला प्रूफ करना पड़ेगा। और तिर्यक पूछा है तो तिर्यक करना पड़ेगा, मतलब दोनों कंडीशन में प्रक्षेप का पथ परवलयाकार प्रूफ करना पड़ता है, जैसा पूछा जाएगा वैसा बनाना है। क्लियर? तो यहाँ पर प्रक्षेप का पथ परवलयाकार प्रूफ हो गया। और अब हम देखेंगे इसके आगे के टॉपिक। स्क्वायर कहाँ से आया? यहाँ स्क्वायर लगा है ना, टी का स्क्वायर है यहाँ पर, देखो यहाँ पर टी का स्क्वायर है, इसलिए यहाँ पर हमने पूरे का स्क्वायर लगाया गया है। और यह टी का वैल्यू है, ये t equal to x upon u cos theta. Parabola क्या है, मैंने प्रीवियस क्लास में पढ़ाया था। पैराबोला एक आकृति है। ये जो आकृति आप देख रहे हो चित्र में, यही आकृति क्या होता है, ये पैराबोला होता है। इस आकृति को हम यहाँ पर पैराबोला कहते हैं। चले अब हम डिराइव करते हैं उड्डयन काल। अब हमारा अगला टॉपिक है, इसका उड्डयन काल हम निकालेंगे। और मैं आपको प्रीवियस टॉपिक में उड्डयन काल समझा चुका हूँ कि उड्डयन काल क्या होता है। उड्डयन काल का मतलब होता है जब कोई भी पिंड प्रक्षेप गति करता है तो जितने समय तक वो क्या होता है, गति में होता है या हवा में होता है या प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच का जो समय होता है, ये सब क्या कहलाता है, उसका उड्डयन काल कहलाता है। ये हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा हुआ है। तो उड्डयन काल निकालने के लिए हमको वाई एक्सिस के इक्वेशन को सॉल्व करना होता है, ये ध्यान में रखना। तो यहाँ पर हम गति का द्वितीय समीकरण यूज करें, s equal to U T plus half A T square से। इस फार्मूला को यदि हम वाई एक्सिस के लिए प्रूफ करें तो वाई एक्सिस में देखो उड्डयन काल, तो वाई एक्सिस में उसका विस्थापन कितना होता है, ध्यान देना यहाँ पर। यहाँ से पिंड को हमने गति प्रारंभ किया और ये गति करते हुए यहाँ पर पुनः आके गिर गया एक्स एक्सिस में, तो वाई एक्सिस में इसका विस्थापन क्या हो जाएगा, जीरो। मतलब गति समाप्त करने के बाद जब वो अपना गति समाप्त कर लेगा, वह जब पृथ्वी पर गिर जाएगा तो उस समय उसका वाई एक्सिस का विस्थापन जीरो होगा। इस तरह से हम यहाँ पर इसको विस्थापन को क्या लिख सकते हैं, वाई एक्स जीरो, इसीलिए मैंने यहाँ पर वाई एक्सिस के लिए लिखा है। दैट इक्वल टू उस डायरेक्शन में इसका वेग क्या है, you sine theta है वाई एक्सिस में, और समय तो यहाँ पर टी ही लेंगे, ऊपर फेंका जा रहा है तो माइनस होगा, वन अपॉइंट टू त्वरण ए के जगह में जी होगा और ये टी स्क्वायर इस प्रकार से होगा। बहुत आसान तरीके से बता रहा हूँ, ध्यान से समझो। तो ये हमने वहाँ पर वैल्यू को पुटअप कर दिया, दैट इंप्लाइज अब हम इसको इधर ट्रांसफर करें तो हो जाएगा one upon two G T square equal to हो जाएगा U sine theta, U sine theta into T. दोनों साइड से एक एक टी कैंसिल हो जाएगा, दोनों साइड से एक एक टी के कैंसिल होने के बाद टी बराबर बाकी को उधर ट्रांसफर कर दें तो टू ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा टू you sine theta और ये अपान जी। तो two U sine theta upon T इसका उड्डयन काल का फार्मूला होता है। ये उसके उड्डयन काल का फार्मूला है, ये ध्यान रखोगे। ये सब पर न्यूमेरिकल है, ये सब क्वेश्चन अगले क्लास में जब हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ये पूरे फार्मूले आपको काम आने वाले हैं। ये पूरा फार्मूला आपको काम आएगा, ये सब याद भी होना चाहिए। क्लास में बहुत कम स्टूडेंट लाइव में हैं, कहाँ गए सब? ये हमने आपको यहाँ तक पढ़ाया था उड्डयन काल। उड्डयन के काल के बाद हमारा अगला टॉपिक है क्षैतिज परास।
क्षैतिज परास क्या होता है, देखो एक बार चित्र में आप समझो कि क्षैतिज परास का वैल्यू क्या होता है। यहाँ फिगर से देखो, ये क्षैतिज परास कहलाता है। प्रीवियस क्लास में आपको समझाया जा चुका है कि पिंड को जहां से थ्रो किया जाता है वहां से क्षैतिज तक वो जितनी दूरी तय करता है वो क्षैतिज परास कहलाता है। मतलब ये जो एक्स है वही क्षैतिज परास कहलाता है। इसको हम आर से प्रदर्शित करते हैं। आर फॉर होता है रेंज, मतलब जब किसी पिंड को प्रक्षेपित किया जाता है तो एक्स अक्ष पर जितना अधिकतम दूरी वो तय करता है, क्षैतिज दिशा में जितनी दूरी तय करता है वो उसका क्षैतिज परास कहलाता है। इस प्रकार से क्षैतिज परास निकालेंगे तो क्षैतिज परास क्या है, दूरी है, और दूरी बराबर होता है वेग गुणित समय। तो क्षैतिज परास निकालने के लिए इसको हम आर से प्रदर्शित करेंगे और आर वेग गुणित समय। तो एक्स अक्ष का वेग है you cos theta, x अक्ष का वेग क्या है, you cos theta है, और इनटू समय क्या है, टी। तो इस प्रकार से दूरी बराबर वेग गुणित समय हो जाएगा, that equal to ये you cos theta और इनटू, अब हम टाइम का वैल्यू यहाँ से पुट करें तो टाइम का वैल्यू हम अभी निकाले हैं, मतलब ये उड्डयन काल निकाले हैं T, two U sine theta upon G. तो इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर देंगे two U sine theta upon G, ये वैल्यू हमने टी का पुटअप कर दिया, that equal to, अब देखो देयरफॉर आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये two sine theta cos theta sine two theta होता है, ठीक है। तो ये यू को हमने लिख दिया u into u u square, तो हो जाएगा u square sine two theta upon g. ये क्षैतिज परास का फार्मूला होता है। इस प्रकार से ये क्षैतिज परास है, ये आपको याद रखना है, ये क्षैतिज परास का फार्मूला है। तो क्षैतिज परास का फार्मूला हो जाएगा r equal to U square sine two theta upon g. पूरे फार्मूले आपको लर्न होना चाहिए, तभी आप न्यूमेरिकल्स बना पाओगे, अन्यथा नहीं बनेगा। अब देखो इस पर हम पढ़ते हैं कुछ स्पेशल केस। इस पर हम कुछ स्पेशल केस पढ़ें तो यहाँ पर स्पेशल केस में पहला केस ये है कि थीटा इक्वल टू 45 डिग्री के लिए, थीटा इक्वल टू 45 डिग्री के लिए, मतलब यदि हम अपने पिंड को, प्रक्षेप को 45 अंश का कोण बना के फेंकें तो उस कंडीशन में क्या होगा ये हम देखते हैं। तो यहाँ पर देखो कि इसका वैल्यू यदि हम 45 डिग्री रखें तो r equal to क्या हो जाएगा, u square sine two into forty five, sine two into forty five और अपान में क्या होगा ये जी। इस प्रकार से that implies r equal to ये साइन, ये क्या हो जाएगा u square sine ninety, u square to sine ninety upon g, और साइन नब्बे अंश का मान एक होता है। और ये हमारा न्यूमेरिकल्स, उस न्यूमेरिकल का पहला क्वेश्चन देखो, बहुत ध्यान से समझना। जो क्वेश्चन मैं कलेक्शन किया हूँ न्यूमेरिकल्स के लिए, वो सभी क्वेश्चन का खासियत क्या है कि हम यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन ले रहे हैं जो ज़्यादातर कॉम्पिटिटिव पैटर्न के क्वेश्चन हैं। वो इसलिए हम ऐसा ले रहे हैं क्योंकि इस क्वेश्चन को लेने पर क्या है, आपका कॉम्पिटिशन का प्रिपेयर का पैटर्न आपको पता चलेगा। एक्चुअल में क्लास 11th में जो न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, क्लास 11 तो सभी स्टेट बोर्ड में और सीबीएसई सभी बोर्ड में होम एग्जामिनेशन है, तो वहाँ पर टीचर्स अपने अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछते हैं, आप सबको पता है। तो यहाँ पर न्यूमेरिकल किस तरह से पूछा जाएगा, किस तरह के न्यूमेरिकल आएंगे, ये आप या नहीं भी आएंगे, ये आपको मालूम है। तो हम जो न्यूमेरिकल आपको करा रहे हैं उस न्यूमेरिकल में हमारी पूरी कोशिश है कि हम इन फ्यूचर जब आईआईटी jee neet वगैरह का एग्ज़ाम दो या सीयूईटी का एग्ज़ाम दो, एनडीए का एग्ज़ाम दो, तो ये सभी एग्ज़ाम में ये न्यूमेरिकल्स हम आपको, अ, कवर करे करके करा रहे हैं। देखो तो हमारा पहला क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव पैटर्न पर ही है। पहला क्वेश्चन की स्टेटमेंट ध्यान से सुनो। राइफल से छोड़ी गई एक गोली द्वारा प्राप्त अधिकतम ऊंचाई 25 मीटर है। ये, ये क्वेश्चन वैसे मैंने प्रीवियस क्लास में एक बार स्टार्ट कर दिया था, फिर उसको मैं दोबारा आपको करा रहा हूँ। एक ही क्वेश्चन कराया था। 25 मीटर तथा क्षैतिज परास 200 मीटर है। गोली का प्रक्षेप का कोण ज्ञात कीजिए। तो प्रक्षेप का कोण हमको इसमें ज्ञात करना है। कैसे बनेगा ये क्वेश्चन? देखो सबसे पहले क्वेश्चन को आप ध्यान से समझो। तो निश्चित रूप से क्वेश्चन के पहले पार्ट में क्या बोला है, अधिकतम ऊंचाई 25 मीटर है। अधिकतम ऊंचाई 25 मीटर है का मतलब ही है कि आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसके हाइट के लिए फार्मूला लगाना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि अधिकतम हाइट को उसने दिया हुआ है। तो हाइट का फार्मूला क्या होता है इसमें, सबसे पहले हम हाइट का फार्मूला लगाएंगे तो U square sine square theta upon two G. Height का formula H equal to U square sine square theta upon two G, ये हाइट का फार्मूला होता है। पहले तो अपन फार्मूला ही इसके लिए निकाल लेते हैं, इसके बाद रेंज, तो रेंज का भी फार्मूला अपन लिख लेते हैं क्योंकि रेंज और हाइट में अपने को यहाँ पर संबंध बनाना है। तो रेंज का फार्मूला क्या होता है ये हम लिख लेते हैं। तो रेंज का formula U square sine two theta upon G होता है, U square sine two theta upon G, ये उसका फार्मूला होता है। तो सबसे पहले हम हाइट और रेंज पर एक रिलेशन बना लेते हैं। सबसे पहले हाइट और रेंज पर एक रिलेशन बना लेंगे और इस रिलेशन के अकॉर्डिंग हमको जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो हम पुट अप कर देंगे। तो क्या करें, हाइट में रेंज को हम डिवाइड कर देते हैं तो हमको एक नया फार्मूला मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो H upon R, H upon R, H upon R हम करें तो एच का वैल्यू क्या है, U square sine square theta upon two G, और जब रेंज को डिवाइड करेंगे तो ये उलट जाएगा, ये हो जाएगा G upon U square sine square U square sine two theta, ये हो जाएगा। कई तरीके से बनाया जा सकता है। शुरुआत में हम वैल्यू पुटअप करके भी बना सकते हैं और वैल्यू को हम इस तरह से डिवाइड करके न्यू फार्मूला भी निकाल सकते हैं। यहाँ से देखो तो कौन कौन सा वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर जी जी के साथ कैंसिल आउट होगा और you square you square के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा। आगे और इसको सरल करें तो that implies यहाँ पर ये हो जाएगा एच अपॉन आर इक्वल, अब देखो sine square theta साइन स्क्वायर थीटा को हम sine theta into sine theta लिख सकते हैं। क्लियर? और यहाँ पर ये तो टू है और साइन टू थीटा को लिखा जा सकता है two sine theta into cos theta. Trigonometry के फार्मूला से साइन टू थीटा को हम two sine theta cos theta लिख सकते हैं। यहाँ पर देखो एक साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा, इस तरह से एक साइन थीटा इसके साथ कैंसिल हो जाएगा और देयरफॉर अपने को क्या मिल जाएगा, therefore h upon r, h upon r equal to sine theta upon cos theta tan theta होगा, तो ये हो जाएगा टेन थीटा अपान फोर। अब इतना सिंप्लीफाई करने के बाद हम वैल्यू को पुटअप करेंगे, क्योंकि हमको क्वेश्चन में दिया है कि 25 मीटर के हाइट तक वो जाता है और उसका रेंज है 200 मीटर। तो आगे हम इसके वैल्यू को पुटअप करते हैं, h upon r equal to tan theta upon four, h upon r equal to tan theta upon four, that implies h height कितना दिया हुआ है, हाइट दिया है, ये कितने हाइट तक जाता है, 25 मीटर के हाइट तक जाता है। तो यहाँ पर हो जाएगा 25 upon two hundred equal to tan theta upon four, ये होगा। That implies अब ये हो जाएगा 25 में 200 को कैंसिल आउट कराएंगे तो one upon eight equal to tan theta upon four, therefore tan theta equal to, therefore tan four इधर ट्रांसफर होगा तो वन अपान टू हो जाएगा। इस तरह से यदि हम थीटा का वैल्यू निकालना चाहें तो टेन को उधर ले जाकर लिख सकते हैं tan inverse one upon two, ये इसका आंसर होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा कॉम्पिटिटिव में पूछे जाते हैं, ठीक है। Tan inverse one upon two इसका आंसर होगा। क्लियर? तो आप लिख लो, ये क्वेश्चन मैंने पहले भी बताया था। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन और इसी क्वेश्चन के बाद मैंने उसको ड्रॉप कर दिया था, क्योंकि आपको मालूम है इसके पहले वाले क्लास में हमने पढ़ा है प्रक्षेप का समीकरण जब पिंड को तिर्यक फेंका जाए, मतलब तिरछा फेंका जाए, ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन देखो, ध्यान से समझो, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरह का क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव में बहुत बार पूछा जा चुका है। एक तिर्यक प्रक्षेप के प्रक्षेप्य पथ का समीकरण y equal to root three x minus g upon two into x square है। प्रक्षेप के प्रारंभिक वेग मतलब u का मान और प्रक्षेप का कोण, ये दो चीज हमको यहाँ पर निकालना है। इस तरह के क्वेश्चन को बनाने के लिए ये जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है, हमको यहाँ पर क्वेश्चन में प्रक्षेप के समीकरण का ये स्टैंडर्ड इक्वेशन के फॉर्म में इसको दिया हुआ है। तो इसका हम क्या करेंगे, स्टैंडर्ड इक्वेशन से इसका कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रक्षेप का व्यापक समीकरण, चूंकि चूंकि प्रक्षेप का व्यापक समीकरण, प्रक्षेप का जो व्यापक समीकरण होता है वो क्या होता है, y इक्वल टू, फार्मूला आपको याद होगा, y equal to x into tan theta. इसके पहले वाले क्लास में जब ये फार्मूला डिराइव कर रहा था तो प्रक्षेप का समीकरण करके मैंने उसको हाईलाइट किया था। देखो भाई, न्यूमेरिकल करना है तो आपको अब फार्मूले अच्छे से लर्न करके आना पड़ेगा, नहीं तो न्यूमेरिकल तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। तो x माइनस टेन थीटा होता है और minus g upon two u square, g upon two u square cos square theta और इंटू एक्स स्क्वायर होता है। ये इसका व्यापक समीकरण होता है। तो जब आपको इसका व्यापक समीकरण पता चल जाएगा तो व्यापक समीकरण की सहायता से फिर क्या है, आप इससे इसकी तुलना करोगे, ठीक है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन में समीकरण दिया है और ये व्यापक समीकरण है। तो अब तुलना करने पर यदि हम तुलना करें तो देखो दोनों को तुलना करें तो क्या मिलेगा अपने को, दोनों को तुलना करने से पता चलेगा कि यहाँ पर x का जो कोफिशिएंट है वो कितना है, अंडर रूट थ्री है, और यहाँ पर x का कोफिशिएंट क्या है, टेन थीटा है। तो जब दोनों का तुलना करोगे तो x का कोफिशिएंट यहाँ पर रूट थ्री है और यहाँ पर x का कोफि इसका x का कोफिशिएंट टेन थीटा है। तो दोनों का तुलना करेंगे तो निश्चित रूप से अपने को क्या मिल जाएगा, टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर मिल जाएगा अंडर रूट थ्री, इस प्रकार से। तो हमको क्या करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है क्वेश्चन का, ये क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैटर्न है, बहुत बार कई तरह के एग्जाम में आ चुका है। आपको पैटर्न को समझना है। देखो हमेशा आपको न्यूमेरिकल के क्लास में एक बात मैं बोलता हूँ कि आपको क्वेश्चन तैयार नहीं करना है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन तो इनफाइनाइट है, समझ लो कोई गिनती नहीं physics में न्यूमेरिकल की। तो क्या समझना है आपको, क्वेश्चन का पैटर्न समझना है, क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट समझना है। तो टेन थीटा का वैल्यू यहाँ पर रूट थ्री होगा। अब हमको मालूम है कि टेन थीटा का वैल्यू रूट थ्री कितने डिग्री के लिए होता है, तो टेन थीटा का वैल्यू रूट थ्री होता है कितने डिग्री के लिए, सिक्सटी डिग्री के लिए, ठीक है। इस प्रकार से हम उसको क्या लिख सकते हैं, theta equal to sixty degree लिख सकते हैं। क्लियर यहाँ तक? Theta equal to sixty degree यदि रेडियन के फॉर्म में लिखे हम तो पाई बाई थ्री भी लिखा जा सकता है, क्योंकि आंसर में जैसा भी हो दोनों सही है। जब मल्टीपल चॉइस बनाते रहते हैं तो मल्टीपल चॉइस बनाते समय हमको ध्यान देना पड़ता है कि आंसर किस में दिया हुआ है। बाकी आप जनरल न्यूमेरिकल्स में दोनों तरीके से लिख सकते हैं, सिक्सटी डिग्री भी लिख सकते हैं और पाई बाई थ्री भी। चलो अब ये हो गया प्रक्षेप का कोण हमने निकाल लिया। अब प्रश्न में पूछा है कि प्रारंभिक वेग भी ज्ञात करो, उसका प्रारंभिक वेग भी ज्ञात करो। और प्रारंभिक वेग आता है कहाँ पर, इसमें ये वाले फैक्टर में आता है। तो यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ये होता है, इतना होता है, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ये है, ये सामने तो माइनस है तो माइनस को हम छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक्स स्क्वायर, यहाँ पर हम एक्स के गुणांक का तुलना किए, अब यहाँ पर हम एक्स स्क्वायर के गुणांक का तुलना करेंगे, तो उसका तुलना करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, देखो यहाँ से g upon two u square cos square theta, g upon two u square cos square theta, ये हमको लेफ्ट साइड से मिलेगा, राइट साइड से मिलेगा जी अपॉन टू। तो यहाँ पर इसका वैल्यू कितना है, जी अपॉन टू।
That implies अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो आगे सॉल्व करने से क्या होगा, ये जी जी के साथ कट जाएगा और टू टू के साथ में कट जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। थीटा हम निकाल चुके हैं सिक्सटी डिग्री, तो पहले तो दोनों साइड को हम रेसिप्रोकल कर लेते हैं, उसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखो दोनों साइड को उलट लें हम तो हो जाएगा u square cos square theta equal to one, क्योंकि राइट साइड में वन है तो वन का उल्टा वन ही होगा। That implies हमको you square चाहिए तो you square equal to हो जाएगा one upon cos square theta. That implies दोनों तरफ का अंडर रूट ले लें तो अंडर रूट लेंगे तो दोनों का स्क्वायर हट जाएगा, तो यू बराबर हो जाएगा वन अपान कास थीटा, और हम थीटा निकाल चुके हैं सिक्सटी डिग्री, तो इसके मान को हम भर देंगे, that equal to one upon cos sixty degree, और कास सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है वन अपान टू, तो वन अपान टू उलट के ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा two metre per second, two metre per second, ये उसका क्या हो जाएगा, प्रारंभिक वेग हो जाएगा। इस प्रकार से टू मीटर पर सेकंड इसका वेग होगा। तो यह एक बेस्ट क्वेश्चन है, यह एक बेस्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमको पता चलता है कि कैसे हम व्यापक समीकरण से तुलना करते हैं। ओके, चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, हो गया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो आप, दो कण समान वेग के क्रमशः 45 प्लस थीटा और 45 प्लस थीटा के प्रक्षेप कोण पर प्रक्षेपित किए जाते हैं, उनके क्षैतिज परासों का अनुपात ज्ञात कीजिए। इसमें क्वेश्चन में थोड़ा मिस्टेक है लगता है मुझे, 45 माइनस थीटा हो गए, इसको माइनस कर लो आप, दोनों तो सेम नहीं हो सकते ना, ये माइनस है। दो कण समान वेग के क्रमशः 45 प्लस थीटा और 45 माइनस थीटा के प्रक्षेप कोण पर प्रक्षेपित किए जाते हैं, उनके क्षैतिज परासों का अनुपात ज्ञात कीजिए। इनके क्षैतिज परास का अनुपात ज्ञात करना है। चलिए तो सॉल्व करिए इसको आप लोग, क्या अनुपात आएगा, क्षैतिज परास का अनुपात मतलब R one ratio R two, ये हमको फाइंड करना है। इसी तरह के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव में आते हैं। R one ratio R one find कर, R one ratio R two find करना है। चलिए फाइंड करके बताइए क्या आएगा। वन रेशियो वन इसका सही आंसर आएगा, इसका आंसर आएगा वन रेशियो वन। कैसे देखो, सॉल्व करके देखो। फर्स्ट कंडीशन के लिए ये तो मैं डायरेक्ट फार्मूला निकाल देता हूँ इसका, मैं R one upon R two, इसका डायरेक्ट फार्मूला आपको बता रहा हूँ। R one upon R two को जो सीधा फार्मूला होता है कंपेयर करने के लिए, वो फार्मूला होता है sine two theta one upon sine two theta two. ये फार्मूला आप डायरेक्ट लिख सकते हो, sine two theta one upon sine two theta two. ये फार्मूला आप सीधा यूज करो और यहाँ पर हम इसके वैल्यू को पुटअप कर दें तो क्या मिलेगा, R one upon R two equal sine two theta one, तो ये हो जाएगा साइन साइन टू, और पहले कंडीशन में थीटा का वैल्यू क्या है, 45 प्लस थीटा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 45 प्लस थीटा ये होगा। और दूसरे कंडीशन में साइन टू थीटा टू, तो थीटा टू का वैल्यू कितना है, 45 माइनस थीटा, ये है 45 माइनस थीटा ये होगा। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो क्या होगा, that implies R one upon R two equal to, जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो 45 five into two ninety, ninety plus two theta, तो ये हो जाएगा साइन 90 प्लस टू थीटा, और यहाँ भी हो जाएगा टू मल्टीप्लाई होगा तो साइन 90 माइनस टू थीटा होगा। और हमको मालूम है कि साइन 90 प्लस टू थीटा और साइन 90 माइनस टू थीटा दोनों कास टू थीटा होते हैं, ठीक है, दोनों का फार्मूला कास टू थीटा होता है। तो हो जाएगा R one upon R two equal to, ये हो जाएगा कास टू थीटा और यह भी हो जाएगा कास टू थीटा, क्योंकि 90 माइनस थीटा भी कास और 90 प्लस थीटा भी कास होता है ट्रिग्नोमेट्री के फार्मूला से, तो दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा। और दोनों का कैंसिल आउट होने के बाद इसका जो रेशियो आएगा R one ratio R two equal to हो जाएगा one ratio one, one ratio one, ये इसका आंसर होगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, और इस बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। ये तो आपसे बनना था, खैर कुछ लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। ये अनुपात निकालने वाला क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आता है, अनुपात निकालने वाला क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करें हम। एक प्रक्षेप्य द्वारा प्राप्य अधिकतम क्षैतिज परास एवं ऊर्ध्वाधर ऊंचाई का अनुपात कितना होगा? एक प्रक्षेप्य द्वारा प्राप्त अधिकतम क्षैतिज परास एवं ऊर्ध्वाधर ऊंचाई का अनुपात कितना होगा? अधिकतम, अधिकतम क्षैतिज परास और ऊर्ध्वाधर ऊंचाई, यहां पर भी अनुपात पूछा गया है। माने यहां पर चाहिए आर मैक्सिमम अपान एच। चलिए दो मिनट टाइम देता हूं, इसको भी बनाइए आप लोग। इसमें हमको फाइंड करना है क्या, R maximum, R maximum upon H, ये हमको फाइंड करना है, आर मैक्सिमम अपान एच। अधिकतम क्षैतिज परास और उसी समय उसकी अधिकतम ऊंचाई, उसी समय उसकी ऊर्ध्वाधर अधिकतम ऊंचाई का अनुपात क्या होगा? Four ratio one is right answer. इसका आंसर फोर रेशियो वन आएगा। और देखो किस तरह से हमको मालूम है कि क्षैतिज परास आर का जो फार्मूला होता है, क्षैतिज परास आर का फार्मूला होता है U square sine two theta upon G, तो यह होता है U square sine two theta upon G. और अधिकतम परास के लिए थीटा का वैल्यू कितना डिग्री होता है, 45 डिग्री। ये सब आपको चैप्टर पढ़ाते समय पढ़ाया गया है। तो इस कंडीशन में यदि हम आर मैक्सिमम निकालें तो आर मैक्सिमम इक्वल टू हो जाएगा U square sine two into forty five degree और अपान जी, तो साइन 91 होता है, ये हो जाएगा यू स्क्वायर अपान जी हो जाएगा।
अब इसी कंडीशन में यदि हम हाइट निकालें तो एच इक्वल टू क्या होता है, U square sine square theta, U square sine square theta upon two g होता है। That equal ये हो गया U square sine forty five degree, sine forty five degree का स्क्वायर ये और upon two g, that equal to sine forty five क्या होता है, वन अपान रूट टू होता है। तो U square into one upon root two का whole square upon two g ऐसा हो जाएगा, क्योंकि साइन पैंतालीस वन अपान रूट टू होता है। वन अपान रूट टू का होल स्क्वायर होगा तो टू का रूट हट जाएगा और टू नीचे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हो जाएगा U square upon four g ये होगा। अब यदि हम दोनों का कंपैरिजन करें, किसका किसका कंपैरिजन करें, आर मैक्सिमम और एच का, तो दोनों के यदि हम रेशियो निकालें तो क्या हो जाएगा, R upon R maximum, R maximum upon H equal to, इसका वैल्यू है यहाँ पर यू स्क्वायर अपान जी है और इनटू इसका हम रेसिप्रोकल कर देंगे तो फोर जी ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा four g upon U square. Therefore R upon H, R upon H equal to U square, U square cancel होगा, जी जी के साथ कैंसिल होगा, तो कितना हो जाएगा ये four ratio one, four ratio one, ये इसका आंसर होगा। ओके, तो आर और एच का रेशियो फोर रेशियो वन होगा। तो ये रेशियो वाले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार इस तरह का क्वेश्चन neet में पूछा गया है। ये जो अभी मैं बताया आपको कि दो क्षैतिज परास का रेशियो, फिर अभी जो मैं बताया आपको आर और एच का रेशियो, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रेशियो निकालने वाले फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं। चलिए एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन, यह भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। एक वस्तु को इस प्रकार प्रक्षेपित किया जाता है कि उसके द्वारा प्राप्त क्षैतिज परास तथा ऊर्ध्वाधर ऊंचाई समान है। यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है कि उसके द्वारा प्राप्त क्षैतिज परास, ध्यान देना, क्षैतिज परास और ऊर्ध्वाधर ऊंचाई, ऊर्ध्वाधर ऊंचाई दोनों क्या है, समान है, तो उसे किस कोण पर प्रक्षेपित किया जाता है, उसे किस कोण पर प्रक्षेपित किया जाता है, ये हमको देखना है। तो दोनों का बराबर कर दो और थीटा का मान निकालो। क्षैतिज परास तथा ऊर्ध्वाधर ऊंचाई समान है, दोनों को बराबर करिए और थीटा का मान निकालिए। सिर्फ फार्मूला को बराबर करना है आपको। Tan inverse four is right answer, seventy six भी उसका वैल्यू होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन तो कई बार आया हुआ क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से क्वेश्चन neet में आया है। देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, कुछ भी नहीं करना था आपको, दोनों क्वेश्चन को दोनों फार्मूला को बराबर करना है। क्वेश्चन में बोला है आर इक्वल टू एच, जब आर एच के इक्वल हो तो क्या होगा, तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, that implies ये हो जाएगा U square sine two theta, U square sine two theta upon g equal to H का वैल्यू क्या हो जाएगा, U square sine square theta upon two g.
ये दोनों का फार्मूला है, सीधा सीधा दोनों को फार्मूला को पुटअप करना है। दोनों को फार्मूला पुटअप करने के बाद देखो यू स्क्वायर यू स्क्वायर से कैंसिल आउट हो जाएगा और जी जी के साथ कैंसिल आउट होगा। फिर हम क्या कर सकते हैं इसको यहाँ पर फिर साइन टू थीटा को हम सरल करें तो साइन टू थीटा का वैल्यू क्या होता है, two sine theta cos theta, two sine theta into cos theta, और अपान में तो कुछ नहीं है ना। दैट इक्वल इधर से क्या हो जाएगा sine square theta upon two, sine square theta upon two ये होगा। दैट इंप्लाइज एक साइन थीटा इस साइन थीटा के साथ में कटेगा और टू को हम इधर भेज देते हैं, साइन थीटा को इधर भेज देते हैं, या कास उसको भेज देते हैं इधर कास थीटा को, तो उधर हो जाएगा sine theta upon cos theta, sine theta upon cos theta, और टू यहाँ पर मल्टीप्लाई होके हो जाएगा four. That implies sine theta upon cos theta tan theta होगा, तो tan theta equal to four, therefore theta equal to उधर टेन को हम क्या लिख सकते हैं, tan inverse four, tan inverse four, तो theta equal to tan inverse four इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो उस कंडीशन में tan inverse four, forty five degree नहीं होगा भाई रुपेश, फोर्टी फाइव डिग्री नहीं होगा, ये होगा टेन इनवर्स फोर। तो इस तरह के न्यूमेरिकल्स मैंने आपको एक पैटर्न बताया, मैंने आपको एक पैटर्न बताया कि इस तरह के न्यूमेरिकल्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो ये पूरा क्वेश्चन आपको, ठीक है, तो कल के क्लास में भी हमारा न्यूमेरिकल ही होगा, लेकिन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्म में। आपको मालूम है कि हम हर चैप्टर के बाद, हम हर चैप्टर कंप्लीट होने के बाद न्यूमेरिकल्स का क्लास ले रहे हैं और नेक्स्ट डे में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का क्लास ले रहे हैं। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी न्यूमेरिकल ही है, लेकिन दोनों में पैटर्न अलग है। यहाँ पर डिटेल सॉल्व करके आपको बताया जा रहा है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको हम थोड़ा ट्रिकी बताते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के बेस पर। और ऐसी हमारी प्लानिंग इसलिए है ताकि हमारे स्टूडेंट फ्रॉम वेरी बिगिनिंग बहुत पहले से क्या है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयार हो जाए। इसलिए हम अपने चैनल पर चैप्टर को 100% कंप्लीट करने के बाद न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पी प्रश्न, दोनों के आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं। ठीक है, तो कल के क्लास में आप और अच्छे से तैयारी करके आइए, तो कल हम आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तैयारी कराएंगे। Okay okay, thank you, thank you so much.